चलिए जी, अब शुरू करते हैं चैप्टर, और इस चैप्टर का नाम है standard costing. चैप्टर पर आगे बढ़ने से पहले बता दूं, एग्जाम के लिए very very important, this chapter is very very important for the exam. Exam में इस चैप्टर से क्वेश्चन आएगा तो भाई साहब कम से कम कम से कम लगा लो आठ नंबर, और मैक्सिमम तो ये सोलह या बीस तक भी जा सकता है। तो this chapter is very very important. अच्छा, इस चैप्टर में पढ़ने क्या वाले हैं हम? इस चैप्टर के अंदर हम पढ़ने वाले हैं वेरिएंस। क्या पढ़ने वाले हैं? वेरिएंस। तो ध्यान देना, आपको वेरिएंस तो पढ़ने हैं ही, वेरिएंस तो पढ़ने हैं ही आपको। तो होता क्या है, हमें क्वेश्चन में डेटा गिवन होता है, यानी कि इंफॉर्मेशन गिवन होती है, और हमें निकालने होते हैं वेरिएंस, है ना। ये वाली बात तो आप जानते ही हैं। बट कुछ क्वेश्चन इसमें ऐसे होते हैं जहां पर हमें वेरिएंस गिवन होता है और हमें निकालना होता है डेटा। मेरे हिसाब से अब धीरे धीरे आपसे ये ज्यादा पूछा जाएगा। अब ध्यान देना, ये जो क्वेश्चन है ना डेटा टू वेरिएंस वाला, जहां पर डेटा गिवन है और वेरिएंस निकालने के लिए क्वेश्चन बोल रहा है, इन क्वेश्चन के बेस पे बनेंगे एमसीक्यू, इनके बेस पे बनेंगे एमसीक्यू। और जहां पर आपको वेरिएंस गिवन है और डेटा निकालना है, इसके बेस पे बनेंगे डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन। एमसीक्यू एक क्वेश्चन एक नंबर, ये मान के चलो, यानी चार ऑप्शन, तीन गलत एक सही। और डिस्क्रिप्टिव में क्या है कि आठ नंबर का एक ही क्वेश्चन है, दस नंबर का एक ही क्वेश्चन है। तो ध्यान देना, सबसे पहले आपको ध्यान देना है इसके ऊपर कि वेरिएंस कैसे निकले। सबसे पहला काम है वेरिएंस के फॉर्मूलों को याद करना, उसके बाद है डेटा निकालना वेरिएंस के बेस पर। तो वेरिएंस के फॉर्मूलों को याद करने के लिए आप क्या करें, आपके जितने भी वेरिएंस के फॉर्मूले हैं उन सबको एक पेपर पे लिख लें। और खास बात, अगर आप मेरे स्टूडेंट हैं, अगर आप मेरे स्टूडेंट हैं तो जाहिर सी बात है आपको मैंने क्लास में करवाई है बॉक्स अप्रोच। क्या करवाई है मैंने आपको? Box approach. और ये बॉक्स अप्रोच की मदद से ये पूरे का पूरा चैप्टर आपका बहुत सिंपल चैप्टर में कन्वर्ट हो जाता है। यानी कुछ बॉक्सेज हैं उनकी इंटरलिंकिंग है, आपको याद रखनी है बस, और इंटरलिंकिंग के बेस पर आपको हर फॉर्मूले को याद रखना बहुत आसान हो जाएगा। तो आपको अगर बॉक्स अप्रोच पता है तो आपके लिए बॉक्स अप्रोच तो बिल्कुल एक तरीके से मान लो कि अमृत है। बॉक्स अप्रोच पता है तो आराम से आप कर लेंगे। लेकिन मान लो अगर आपको बॉक्स अप्रोच नहीं पता तो आपने करना क्या है, आपने एक सिंपल पेपर के ऊपर सारे के सारे फॉर्मूले को लिख लेना है, है ना। और उसको क्या करना है, जैसे मान लो कि मैं एग्जांपल लेता हूं, जैसे मान लो ये एक पेपर है, तो आपने करना क्या है, सारे के सारे फॉर्मूले इस पर लिख लिए और कोशिश करना जितने भी फॉर्मूले हैं, चाहे कोई वेरिएंस हो, मटेरियल वेरिएंस हो, लेबर वेरिएंस हो, वेरिएबल ओवरहेड या फिक्स ओवरहेड, सारे के सारे फॉर्मूले को यहाँ पे लिख लो। और उसके बाद इस पेपर को फोल्ड करके अपनी पॉकेट में रख लो, फोल्ड करके अपनी पॉकेट में रख लो। और जब भी याद आए, जब भी याद आए standard costing चैप्टर के फॉर्मूले मेरी जेब में रखें, इसको निकालो, एक बार याद कर लो। तो कहने का मेरा मतलब यह है कि अगर मैं आपको बोलूं कि सिर्फ और सिर्फ standard costing के फॉर्मूले को याद करने की टेक्निक है ये, आंसर is yes. क्योंकि standard costing में क्या है कि फॉर्मूलों के बीच में इतना बारीक डिफरेंस है कि अगर एग्जाम में आपने फॉर्मूला गलत लिख दिया तो आपके आपका क्वेश्चन भी गलत हो जाएगा, और क्वेश्चन गलत होगा तो नंबर ही नहीं मिलेंगे, और हमारा मेन पर्पस तो नंबर लाना ही है। तो फॉर्मूला कैसे याद रखूं, एक पेपर पे लिख लो और जब भी मन करे रिवाइज कर लो उसको। एग्जाम्पल के लिए आपने standard costing के फॉर्मूले पेपर पे लिख लिए, मान लो आप वॉशरूम करने गए या कुछ भी मतलब खाना खाने के लिए उठे आप, आपको अचानक से ध्यान आया कि यार आपके मन में दोबारा से आएगा standard costing वाले चैप्टर के फॉर्मूले याद करने थे, तो पॉकेट से निकालो पेपर को, एक बार रिवाइज कर लो। लेकिन ये टेक्निक कब लगानी है, जब आपको बॉक्स अप्रोच नहीं पता हो।
बॉक्स अप्रोच बहुत ही प्रीमियम अप्रोच है और एग्जाम के लिए बहुत ही बढ़िया अप्रोच है। Standard Costing वाला चैप्टर बहुत ही सिंपल चैप्टर बन जाता है अगर आपको बॉक्स अप्रोच मालूम हो तो। आइए पढ़ते हैं चैप्टर के बारे में। इस चैप्टर के अंदर हम दो बातें खास करते हैं, हम निकालते हैं एक्चुअल कॉस्ट और हम निकालते हैं standard cost, और उनके बीच के डिफरेंस को हम बोलते हैं वेरिएंस। देखो हमारा मेन मकसद क्या है, हमारा मेन मकसद ये है कि जो खर्चा हमने सोचा था, उस खर्चे, जो खर्चा हमने सोचा था कि जब हमने प्रोडक्शन किया था उतना ही खर्चा हुआ। एग्जाम्पल के लिए भाई, जब हम एक फिनिश प्रोडक्ट को बनाने की कोशिश करते हैं, हमें क्या बनाना है, हमको बनाना है एक फिनिश प्रोडक्ट। तो इसको बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें खर्चा करना पड़ेगा। कौन कौन से खर्चे? तो खर्चा होता है एक डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट, एक होता है डायरेक्ट लेबर कॉस्ट, एक होता है डीई और एक होता है आपका ओवरहेड। ये चार खर्चे होते हैं। तो ध्यान दीजिए, आपने कुछ प्लानिंग की होगी, आपने कुछ प्लानिंग की होगी। तो मैं अगर बात करूं बजटेड, तो आपने कुछ अमाउंट सोचा होगा कि इसकी एक बनाने में इतना खर्चा आएगा डीएमसी का, इतना खर्चा आएगा डीएलसी का, इतना खर्चा आएगा डीई का और इतना खर्चा आएगा ओवरहेड का। फिर होगा क्या, जब एक्चुअल के अंदर आप प्रोडक्शन कर चुके होगे तो फिर क्या पता होगा आपको एक्चुअल, आपको पता होगा इसका कितना खर्चा आया, इसका कितना खर्चा आया, इसका कितना खर्चा आया और इसका कितना खर्चा आया, और आप इसके डिफरेंस को निकालोगे, जिसे हम टेक्निकली बोलते हैं वेरिएंस। तो देखो, या तो ये कम भी हो सकता है, ज्यादा हो सकता है। मान लो आपने सोचा सौ रुपये खर्चा आएगा और खर्चा आ गया नब्बे रुपये, तो क्या होगा, सौ माइनस नब्बे पॉजिटिव टेन। तो जब पॉजिटिव आएगा तो हम बोलेंगे फेवरेबल है, यानी हमें फायदा हुआ। अच्छा, लेकिन अगर नेगेटिव आ गया तो जैसे मान लो यहां पर आपने सोचा कि खर्चा आएगा सौ रुपये और यहाँ मान लो खर्चा आ गया एक सौ दस, तो ये कितना है, ये है टेन और खर्चा आ गया नेगेटिव यानी कि एडवर्स। तो कहने का मेरा मतलब यह है कि खर्चा अगर ज्यादा आ जाए तो हमें दिक्कत है, खर्चा अगर कम आए तो हम बड़े खुश हैं। अच्छा, जहां पे खर्चा ज्यादा आ गया है, जहां पे खर्चा ज्यादा आ गया वहां पे क्या करते हैं, वहां पे हम रीजंस को ढूंढते हैं कि खर्चा आखिर ज्यादा क्यों हो गया, वाई, है ना, ये खर्चा आखिर ज्यादा क्यों हो गया, और फिर इस खर्चे को कम करने की कोशिश करते हैं कि ये खर्चा कम होगा। तो कहने का मतलब है इस चैप्टर के अंदर हम निकालने वाले हैं अलग अलग टाइप के वेरिएंस। एक निकालेंगे हम मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस, एक निकालेंगे हम लेबर कॉस्ट वेरिएंस, एक निकालेंगे हम ओवरहेड वेरिएंस। और ओवरहेड को हम यहाँ दो पार्ट में तोड़ देते हैं, एक होता है वेरिएबल ओवरहेड वेरिएंसेस और एक होता है फिक्स्ड ओवरहेड वेरिएंसेस। आपके मन में आ रहा होगा सर एक खर्चा तो आपने छोड़ ही दिया जिसका नाम है डीई, तो क्या sir direct expenses variance course में नहीं है? भाई देखो, डायरेक्ट एक्सपेंसेस वाला वेरिएंस कोर्स में नहीं है, बट हाँ इसके ऊपर क्वेश्चन तो बन सकता है, क्वेश्चन तो बन सकता है बट कोर्स में नहीं है। एग्जाम में क्वेश्चन अगर आए तो कैसा आएगा, सिंपल सा क्वेश्चन आएगा, इतना खर्चा मैंने सोचा था, इतना खर्चा मेरा हुआ, तो सिंपल निकाल देना कि टोटल बजटेड डीई और total minus total actual DE, आपका आ गया डायरेक्ट एक्सपेंस वेरिएंस। हालांकि इसके ऊपर कोई भी क्वेश्चन आपके स्टडी मैट में नहीं है, ठीक है।
चलिए, तो इस पूरे चैप्टर के अंदर हम बात करते हैं कितना खर्चा होना चाहिए था और कितना खर्चा हुआ। वेरिएंस या तो फेवरेबल होगा या अनफेवरेबल होगा। अगर होगा अनफेवरेबल तो उसको हम प्यार से बोलते हैं एडवर्स। अब ध्यान देना, अगर फेवरेबल है तो फेवरेबल को हम एफ से डिनोट करते हैं और अगर अनफेवरेबल है तो उसे हम ए से डिनोट करते हैं। अगर एक्चुअल कॉस्ट स्टैंडर्ड कॉस्ट से ज्यादा है तो हम बोलेंगे एडवर्स वेरिएंस। अगर एक्चुअल कॉस्ट स्टैंडर्ड कॉस्ट से कम है तो हम बोलेंगे फेवरेबल वेरिएंस। सिंपल लैंग्वेज के अंदर मेरा असली में खर्चा ज्यादा हुआ है जो मैंने सोचा था उससे, तो दुख की बात है, मतलब एडवर्स। लेकिन असली में मेरा खर्चा कम हुआ है जो मैंने सोचा था उससे, तो मेरे लिए खुशी की बात है, फेवरेबल। इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं आप चार टाइप्स ऑफ वेरिएंसेस। एक का नाम है डायरेक्ट मटेरियल वेरिएंसेस, फिर है डायरेक्ट लेबर वेरिएंसेस, फिर है variable overhead variances and fixed overhead variances. ये चार वेरिएंस हैं जो हमें पढ़ने हैं इस चैप्टर के अंदर। ठीक बात है। अच्छा, वेरिएंस पढ़ के हम वेरिएंस पढ़कर हम निकालना क्या चाहते हैं? देखो, हम वेरिएंस को निकालने के बाद ना आइडेंटिफाई करना चाहते हैं उस रीजन को या उस व्यक्ति को जिसकी वजह से वो वेरिएंस मेरा नेगेटिव आया है। देखो, वेरिएंस पॉजिटिव आएगा तो भी खुशी की बात है, वेरिएंस पॉजिटिव आएगा तो मैं क्या करूंगा, जिस व्यक्ति की वजह से वेरिएंस पॉजिटिव आया है उसको मैं गिफ्ट में कुछ दूंगा, बोनस, सैलरी में इंक्रीमेंट, एक आध छुट्टियां, कोई टूर की टिकट दे दीजिए, घूम के आओ। तो मेरा मकसद है अगर खर्चा बढ़ गया तो पिटाई और खर्चा घट गया तो तारीफ और मिठाई। चलिए, सबसे पहले बात करता हूं मैं डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस की। तो ध्यान देना, डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस पांच कैटेगरी होती है इसके अंदर। एक होता है डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस, फिर direct material usage variance, direct material price variance, direct material yield variance, direct material mix variance. ये पांच तरीके के हम वेरिएंस निकालते हैं under the head direct material variances. Okay, अब जरा ध्यान देना, मैंने क्या किया है, मैंने यहां पर बताया आपको कि M1 का मतलब क्या, M1 का मतलब है SP गुना SQAO, M2 का मतलब है SP गुना RSQ, M3 का मतलब है SP गुना AQ और M4 का मतलब है AP गुना AQ। तो मैंने M1, M2, M3, M4 को अलग अलग बता दिया। फिर मैंने क्या करा, फॉर्मूले को यहां पे लिख दिया। अगर मुझे निकालना है डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस तो M1 minus M4, अगर मुझे निकालना है यूसेज वेरिएंस तो M1 minus M3, अगर मुझे निकालना है प्राइस वेरिएंस तो M3 minus M4, अगर मुझे निकालना है यील्ड और मिक्स वेरिएंस तो M1 minus M2 और M1 minus M2 minus M3। तो जो मेरे बच्चे हैं जिन्होंने मुझसे क्लास करी है उनको पता है बॉक्स अप्रोच। बॉक्स अप्रोच की मदद से इन पांचों वेरिएंस को समझ पाना, इनके आपस में इंटरलिंकिंग बैठाना और फॉर्मूले को याद करना और एग्जाम में क्वेश्चन को सॉल्व करना बहुत ईजी हो जाता है। एक स्टूडेंट है, अभी मई बाईस के मई चौबीस के अंदर उसकी ऑल इंडिया रैंक टू आई यश ललित। उन्होंने बताया कि एमसीक्यू के अंदर एक क्वेश्चन आता है Standard Costing का, उस क्वेश्चन को सॉल्व करने में उन्हें बहुत ही कम टाइम लगा with the help of box approach. तो ये जो अप्रोच डेवलप की जाती है ना, ये आपकी हेल्प करने के लिए की जाती है। कॉन्सेप्ट कैसे बना, कॉन्सेप्ट ऐसा ही क्यों बना, फॉर्मूला ऐसा ही क्यों है, ये सब क्या है, लॉजिकल, ये है डेरिवेशंस, ये डीप कॉन्सेप्ट की बात है। बट अल्टीमेट एग्जाम में क्या है, ट्रिक, शॉर्ट ट्रिक। एग्जाम में क्या चलेगी, शॉर्ट ट्रिक, फट से सॉल्व करना है, आंसर लाना है और नमस्ते बोल देना है। अच्छा, तो ध्यान देना, मेरे बच्चों को तो पता है S P S P S P A P A Q A Q R S Q S Q A O. तो M one minus M four करूंगा तो मेरा आएगा डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस। अगर M one minus M three करूंगा तो जो फिगर है उसे बोलूंगा direct material usage variance. M three minus M four करूंगा तो इसे बोलेंगे price variance, direct material price variance. फिर M one minus M two करूंगा, इसे बोलेंगे डायरेक्ट मटेरियल यील्ड वेरिएंस, और M two minus M three करूंगा, इसे बोलेंगे डायरेक्ट मटेरियल मिक्स वेरिएंस। आइए इन सब वेरिएंसेस की आपको मीनिंग बता देता हूं और इनकी फुल फॉर्म बता देता हूं पहले। चलो पहले फुल फॉर्म की बात कर लेता हूं। देखो एसपी का मतलब क्या है, स्टैंडर्ड प्राइस ऑफ मटेरियल, यानी कि वन यूनिट कितने का मिलना चाहिए था। फिर है एपी, एपी मतलब एक्चुअल प्राइस ऑफ मटेरियल, एक यूनिट कितने का मिला। मान लो मैंने बंदे को मार्केट में भेजा, मैंने कहा भाई जा फलाना रॉ मटेरियल लेकर आ जा, और उसको मैंने बोला एक यूनिट मिलना चाहिए दस रुपए के हिसाब से। वो मार्केट में गया और वो लेकर आया ग्यारह रुपए के हिसाब से। तो बताओ दस का पड़ना चाहिए था, बोल के भेजा था, कितने का लेकर आया फिर भी ग्यारह का, तो क्या होगी पिटाई। क्यों? इसने एक रुपया मेरा फालतू खर्च कर दिया है, मतलब मेरा वेरिएंस नेगेटिव हो जाएगा, और क्योंकि मेरा प्राइस वेरिएंस नेगेटिव होगा तो पिटाई किसको पड़ेगी, परचेज मैनेजर को। पिटाई किसको पड़ेगी, परचेज मैनेजर को। उसके बाद है ए क्यू, ए क्यू मतलब एक्चुअल क्वांटिटी कंज्यूम्ड। अंडरलाइन करना शब्द कंज्यूम्ड को, मैंने यहां पर परचेज्ड नहीं लिखा है। देखो रॉ मटेरियल क्वांटिटी, देखो रॉ मटेरियल क्वांटिटी कंज्यूम्ड का अलग मीनिंग होता है एंड परचेज्ड का अलग मीनिंग होता है। कंज्यूम मतलब प्रोडक्शन में कितनी लगी और परचेज मतलब मार्केट से कितनी खरीदी। तो यहां पे वर्ड लिखा है मैंने कंज्यूम्ड, इसका खास ध्यान रखना, कुछ बच्चे यहाँ पे जल्दबाजी में समझते हैं परचेज्ड। ओके, फिर इसके बाद है S Q A O. S Q A O का फुल फॉर्म है standard quantity for actual output, standard quantity for actual output. ये सब पढ़ते कैसे हैं, आओ जरा standard costing वाले चैप्टर के अंदर आपको मैं चीजों को पढ़कर उसका मीनिंग निकालना सिखाऊं। तो ध्यान देना, लिखा कैसे मैंने, लेफ्ट टू राइट। जब लिखा तो मैं ऐसे गया, लेकिन जब मीनिंग निकालूंगा तो मैं ऐसे आऊंगा राइट टू लेफ्ट। कैसे? एक्चुअल आउटपुट प्रोड्यूस करने के लिए कितनी क्वांटिटी लगनी चाहिए, स्टैंडर्ड मतलब चाहिए, तो एक्चुअल आउटपुट प्रोड्यूस करने में कितनी क्वांटिटी लगनी चाहिए, इसको बोलते हैं S Q A O, S Q A O. तो भाई एस क्यू ए ओ की फुल फॉर्म मैंने बता दी आपको। एस क्यू ए ओ का फॉर्मूला क्या है, तो फॉर्मूला है एक्चुअल आउटपुट गुना budgeted input for one unit of output. जरा ध्यान देना, मैंने क्या लिखा था अभी, standard quantity for actual output, कि भाई एक्चुअल आउटपुट जो प्रोड्यूस किया है कंपनी ने, उसको प्रोड्यूस करने में कितनी क्वांटिटी लगनी चाहिए थी, कितनी क्वांटिटी लगनी चाहिए थी। तो मेरा सवाल ये होगा कि मुझे बताओ दो बातें। पहले तो मुझे ये बताओ कि एक्चुअल आउटपुट आखिरी में बना बना कितना है। दूसरा मुझे ये बताओ Standard quantity for one unit of output, यानी आउटपुट की एक यूनिट बनने में कितनी क्वांटिटी लगनी चाहिए थी। ये दो इंफॉर्मेशन मेरे को चाहिए, दोनों का आपस में मल्टीप्लाई कर दूंगा और क्या आ जाएगा मेरा एस क्यू ए ओ। तो वही फॉर्मूला मैंने यहाँ पे लिखा है, एक्चुअल क्वांटिटी गुना budgeted input for one unit of output. अब कैसे आया मेरा budgeted input for one unit of output, इसको निकालने का फॉर्मूला है ये वाला, total budgeted material divide by total budgeted output. ध्यान देना जरा, इसका मैं आपको एग्जांपल देता हूं। मान लो क्वेश्चन के अंदर एग्जांपल ले रहा हूं मैं, मैंने कहा to produce one unit of output two KG material is consumed या रिक्वायर्ड। इसका मतलब क्या है, एक यूनिट बनने में दो किलो लगना चाहिए। फिर मैंने बोला एक्चुअल के अंदर हमने जो प्रोड्यूस किया, मतलब जो हमारा एक्चुअल आउटपुट है मान लो वो है दस हजार यूनिट्स, तो मुझे बताओ standard quantity for actual output, दस हजार को बनाने में कितनी क्वांटिटी लगनी चाहिए थी। तो सिंपल सी बात है, दस हजार गुना टू के जी, यानी कि दस हजार को बनाने में हमारी बीस हजार के जी लगना चाहिए था। अब सवाल यह है, बात समझ में आ गई एग्जाम्पल की, एग्जाम्पल यहां पर खत्म हो गया। अब सवाल यह है कि कंपनी ने यह कैसे निकाला होगा, कंपनी ने यह कैसे निकाला होगा? भाई कंपनी ने मुझे इंफॉर्मेशन दी है ना कि एक को बनाने में दो केजी लगना चाहिए, तो कंपनी ने ये कैसे निकाला होगा, आइए इसकी बात कर लेते हैं। तो कंपनी ने अनुमान लगाया होगा कि भाई पांच हजार यूनिट्स अगर हम बनाएं, पांच हजार यूनिट्स अगर हम बनाएं फिनिश गुड्स की, जो कि मान लो बजटेड है, है ना, तो इसको बनाने में मान लो दस हजार केजी रॉ मटेरियल लगना चाहिए। ध्यान देना, कंपनी की प्लानिंग क्या थी, कंपनी की प्लानिंग तो पांच हजार बनाने की ही थी, कंपनी ने बना कितने दिए, दस हजार। तो हुआ क्या, कंपनी ने प्लानिंग करी कि भाई अगर हम पांच हजार बनाने की प्लानिंग करें तो पांच हजार बनाने में हमारा दस हजार केजी लगना चाहिए। तो इसका मतलब है एक को बनने में कितना, तो देख लीजिए, देखिए इसे टेक्निकली क्या बोलते हैं, बजटेड आउटपुट, यानी वो आउटपुट जिसकी हमने प्लानिंग की थी, इसे क्या बोलते हैं, budgeted raw material, budgeted output and budgeted raw material. तो मुझे अगर निकालना है Budgeted input for one unit of output, यानी आउटपुट की एक यूनिट को बनाने में कितना इनपुट लगना चाहिए। इनपुट से मेरा मतलब क्या है? इनपुट से मेरा मतलब है रॉ मटेरियल। भाई ये बात तो समझते हो आप, इनपुट मतलब जो लगाया गया, आउटपुट मतलब जो आया। तो ध्यान दो मैंने क्या लगाया formula, total budgeted raw material यानी दस हजार K G divide by total budgeted output यानी पांच हजार यूनिट्स। तो ये आ गया मेरा टू के जी पर यूनिट। तो कंपनी ने ऐसे निकाला होगा। तो ये वाला फॉर्मूला मैंने आपको यहाँ पे लिख के दिया, ये रहा total budgeted material divide by total budgeted output. Costing chapter के अंदर एक वर्ड इस्तेमाल होगा इनपुट और एक वर्ड इस्तेमाल होगा आउटपुट। इनपुट मतलब जो लगाते हैं, जैसे रॉ मटेरियल लगाते हैं, लेबर आवर्स लगाते हैं प्रोडक्शन करने के लिए, और आउटपुट मतलब फिनिश गुड्स। आई बात समझ में? तो ये है मेरा फॉर्मूला निकालने का एस क्यू ए ओ। फिर बात करते हैं आर एस क्यू। क्या मतलब होता है आर एस क्यू का? आर एस क्यू का मतलब है रिवाइज्ड स्टैंडर्ड क्वांटिटी। ध्यान देना, यहां पर वर्ड है रिवाइज्ड स्टैंडर्ड क्वांटिटी। अच्छा क्या मतलब होता है इसका? सिर्फ इसका मतलब बताइए, what is the meaning of standard? मतलब चाहिए। अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में बात करूं, स्टैंडर्ड का मतलब है चाहिए। तो कितनी क्वांटिटी लगनी चाहिए? अच्छा मान लो एक बंदा चाय बनाने जा रहा है, उसको दूध चाहिए होगा, चाय पत्ती, चीनी, मोटे तौर पर ये, और ये थोड़ा सा पानी, है ना, दूध, चाय पत्ती, चीनी और पानी मोटे तौर पर चाहिए। तो एक ना एक स्टैंडर्ड रेशो होगा। मान लो किसी व्यक्ति को बनानी है तीन कप चाय, है ना, तो वो क्या करेगा, वो ऐसा बोल सकता है कि डेढ़ कप मिल्क और दो कप पानी, वाटर, क्योंकि थोड़ा सा पानी उड़ेगा अभी इससे। फिर चाय पत्ती थोड़ी सी मान लो दो चम्मच नहीं, एक चम्मच चाय पत्ती, और उसके बाद मान लो चार चम्मच चीनी। तो यहाँ पे एक रेशो है, डेढ़, एक, दो, चार, एक रेशो है। ये क्या है बेसिकली स्टैंडर्ड क्वांटिटी। तो मैंने उसको बताया भाई अगर तीन कप चाय बनाने जा रहे हो तो इतना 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 लगना चाहिए, डेढ़ कप दूध, दो कप पानी, एक एक चम्मच चाय पत्ती और चार चम्मच चीनी। मतलब ये रेशो उसको मैंने बताया। बट जब वो दूध बनाएगा तो क्या लगता है आपको, as it is same ratio लेगा? Answer is no. जब वो दूध बनाएगा तो कुछ डिफरेंट कर सकता है वो, यानी कि वो ऐसा कर सकता है, डेढ़ की जगह दो कप दूध ले लिया, पानी ले लिया डेढ़ कप, चाय पत्ती ले ली दो चम्मच और चीनी ले ली मान लो तीन चम्मच, ऐसा कर सकता है वो। तो बेसिकली हुआ क्या, उसने उसने क्वांटिटी चेंज कर दी।
तो आर एस क्यू का मतलब है कि जो मेरी एक्चुअल क्वांटिटी लगी है, जो मेरी एक्चुअल क्वांटिटी लगी है, अगर ये स्टैंडर्ड रेशियो में लगती तो कितनी कितनी लगती, यानी कि ये दो प्लस दो प्लस डेढ़ प्लस तीन अगर स्टैंडर्ड रेशियो में लगती तो कितना कितना लगती। तो ये मेरा क्या है, स्टैंडर्ड रेशियो, ये मेरा क्या है, एक्चुअल क्वांटिटी। तो एक्चुअल क्वांटिटी को अगर मैं स्टैंडर्ड रेशियो में बांट दूंगा तो जो मेरे पास इंफॉर्मेशन आएगी उसको हम बोलेंगे रिवाइज स्टैंडर्ड क्वांटिटी। क्या बोलेंगे, रिवाइज स्टैंडर्ड क्वांटिटी। ये मैंने बता दिया आपको हर इंफॉर्मेशन का फुल फॉर्म और एक डीप मीनिंग। अब बात करते हैं, जैसे मान लो पहली बात करते हैं हम कॉस्ट वेरिएंस की। सबसे पहले आता है हमारा मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस, है ना। फिर इसके दो पार्ट होते हैं, एक होता है यूसेज और एक होता है प्राइस। फिर ना ये यूसेज और प्राइस। अब जरा ध्यान दो, एक है मेरा कॉस्ट वेरिएंस, उसको मैंने दो पार्ट में तोड़ दिया, यूसेज वेरिएंस कितना और प्राइस वेरिएंस कितना। मान लो ये भी आ गया एडवर्स और ये भी आ गया एडवर्स। अब बताओ इसके लिए जिम्मेदार कौन? तो ध्यान दो, यूज करने के लिए जिम्मेदार होता है प्रोडक्शन मैनेजर। प्रोडक्शन मैनेजर इसका मतलब है कि अगर मेरा यूसेज वेरिएंस नेगेटिव आया तो कंपनी के अंदर फैक्ट्री में जो काम कर रहा है प्रोडक्शन मैनेजर, उसको बुलाकर मैं बोलूंगा कि मैनेजर साहब आपकी वजह से ज्यादा मटेरियल यूज हुआ है, आपकी वजह से हमारा मटेरियल यूसेज वेरिएंस नेगेटिव आया है, तो जितना एक्स्ट्रा कॉस्ट आपकी वजह से हमने इनकर किया है ये आपके ऊपर पेनल्टी के रूप में लगेगा, आपकी सैलरी में इतना पैसा माइनस हो जाएगा। तो पेनल्टी किसको पड़ी? प्रोडक्शन मैनेजर को। नेक्स्ट टाइम क्या करेगा ये? नेक्स्ट टाइम ये ध्यान रखेगा कि मटेरियल फालतू यूज ना हो, मटेरियल इफेक्टिवली यूज हो, मिस यूज ना हो। अच्छा, मान लो अगर मेरा आ रहा है प्राइस वेरिएंस नेगेटिव, तो ये जिम्मेदारी किसकी है? ये जिम्मेदारी है मेरी परचेज मैनेजर की। परचेज मैनेजर कौन होता है? परचेज मैनेजर होता है वो इंसान जो मार्केट से मटेरियल परचेज करने के लिए जिम्मेदार होता है। वो मार्केट में जाता है, मोल भाव करता है, दुकानों पे घूमता है, है कचौड़ियाँ खाता है और वहां पर बार्गेनिंग कर कर मटेरियल खरीद के लाता है। तो ऐसे में अगर हमारा प्राइस वेरिएंस नेगेटिव आ गया, इसका मतलब है कि जिस रेट पे लाना चाहिए था उससे ज्यादा रेट पे खरीद के लाया है ये परचेज मैनेजर। होगा क्या, जब एडवर्स आएगा ना प्राइस वेरिएंस, तो हम बुलाएंगे परचेज मैनेजर साहब को कि परचेज मैनेजर साहब जरा आओ, कुछ बातें करनी है आपसे, जरा कैबिन में आओ। अब हुआ क्या, परचेज मैनेजर साहब कैबिन के अंदर आ गए। वो डर तो रहे हैं कि भाई साहब ने बुलाया, कोई दिक्कत है, मतलब टेंशन उनको हो रही है, चटका रहे हैं अपनी उंगलियां उंगलियां। फिर जीएम ने बोला कि हाँ परचेज मैनेजर साहब, आपको जब मैंने बताया था कि फलाना आइटम दस रुपये पर यूनिट आता है, आप ग्यारह पे लेके क्यों आए? क्या सेटिंग थी आपकी खरीदार से, है सॉरी क्या सेटिंग थी आपकी सेलर से? फिर बोले परचेज मैनेजर साहब, अरे साहब मेरी सेटिंग नहीं थी, आपको पता नहीं साहब, अभी बजट आया था, गवर्नमेंट ने बजट के अंदर जीएसटी और बढ़ा दिया, जिसकी वजह से वो दस रुपए वाला आइटम अब बारह रुपए हो गया साहब। मैंने तो उससे बार्गेनिंग करके उससे साहब हाथ पैर जोड़कर उसको मैंने बोला हम तुम्हारे कितने पुराने कस्टमर हैं, इतने सारे वायदे करवाने के बाद साहब ग्यारह रुपए में लेकर आया हूँ मैं।
वरना वो तो बारह का बोल रहा था। पूरी मार्केट में आज जो प्रिवेलिंग मार्केट प्राइस है बारह रुपए ग्यारह रुपए तो है ही नहीं। जब ये बात जीएम सुनेगा, जीएम क्या बोलेगा, अरे परचेज मैनेजर साहब, अरे हमसे गलती हो गई, आपने तो कंपनी का फायदा किया है। मतलब ये भले ही प्राइस वेरिएंस एडवर्स था, बट इसका रीजन क्या है, जस्टिफाइड है, क्योंकि ये एडवर्स आया बिकॉज ऑफ those reasons जो परचेज मैनेजर के कंट्रोल में नहीं थे। परचेज मैनेजर चाहकर भी जीएसटी का परसेंटेज कम नहीं कर सकता, गवर्नमेंट ने जो जीएसटी लगा दी है वो देनी ही पड़ेगी भैया, समझ गए। तो ऐसा होता है। तो ये था हमारा कॉन्सेप्ट मटेरियल प्राइस वेरिएंस, है ना। तो हमने क्या करना है, ऐसे कर लो याद, S P S P S P A P A Q A Q R S Q S Q A O. चलिए इसके बाद बढ़ते हैं आगे। हमारे पास क्वेश्चन नंबर एक है और क्वेश्चन नंबर दो है। क्वेश्चन नंबर एक तो आपको ही बता रहा हूं मैं, यह है सेल्फ प्रैक्टिस क्वेश्चन, ये आपको खुद से करना है। आइए अब इसके बाद बढ़ते हैं आगे और करते हैं क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो इसी वाले वेरिएंस के ऊपर है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, मतलब फुल्ली कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। फिक्स कॉस्ट में पढ़ लेना इसको आप, यहाँ पे लिख दो मैं कंसेप्चुअल क्वेश्चन, यानी ये क्वेश्चन अगर आपने पढ़ लिया तो समझ लीजिए आपका जो मटेरियल वेरिएंसेस का पार्ट है कंसेप्चुअली आप समझ गए। चलिए देखो, एग्जाम के अंदर हमें निकालना है M one, M two, M three, M four. M one मतलब होता है एस पी गुना S Q A O, M two मतलब एस पी गुना आर एस क्यू, M three मतलब एस पी गुना ए क्यू और एम फोर मतलब ए पी गुना ए क्यू, यानी S P S P S P A P A Q A Q R S Q S Q A O. जो मेरे बच्चे हैं वो इशारे में समझ रहे होंगे। पढ़ते हैं क्वेश्चन को। The standard cost of a chemical mixture is as follows. एक केमिकल को बनाने के अंदर दो प्रकार के लगते हैं मटेरियल, नाम है ए, नाम है बी। क्या ये मैंने 40% लगता है मटेरियल ए और यह है बीस रुपए प्राइस। जरा ध्यान देना, यहाँ वर्ड लिखा हुआ है स्टैंडर्ड, और इसका मतलब क्या है फिर 60% मटेरियल ए एट 30 पर केजी। तो जो मेरा ये 40% और 60% है ना, ये बेसिकली मेरा है स्टैंडर्ड मटेरियल रेशो, यानी कि 40% लगाना चाहिए मटेरियल ए और 60% लगाना चाहिए मटेरियल बी। इसे ऐसे लिख देता हूँ 40% एंड 60%, ठीक है। दूसरा क्या लिखा हुआ है 20 एंड 30। 20 30 क्या है मेरा, this is my SP. SP बोले तो सुपरिटेंडेंट पुलिस, नहीं यार, एसपी मतलब एसपी मतलब स्टैंडर्ड प्राइस ऑफ मटेरियल, 20 और 30। तो आइए हमारी इस टेबल में हम एसपी लिख के आते हैं। देखो एसपी एम वन में भी है, एसपी एम टू में भी है और एसपी एम थ्री में भी है। तो लिख दिया मैंने 20 30 ए बी, 20 30 20 30, क्या डाल दिया मैंने, एसपी की इंफॉर्मेशन डाल दी। आइए इसके बाद बढ़ते हैं आगे। A standard loss of 10% of input is expected in production. क्या मतलब है इस लाइन का? 10% standard loss of 10% of input is expected in production. इस वर्ड पे फोकस करूं, एक्सपेक्टेड।
और मुझे ये बताओ, ये जो लॉस है टेन परसेंट वाला, ये नॉर्मल है या एबनॉर्मल है? कौन सा लॉस है ये, नॉर्मल लॉस है या एबनॉर्मल लॉस है? क्योंकि क्वेश्चन ने बोला एक्सपेक्टेड, it means ये नॉर्मल लॉस है। अच्छा, क्वेश्चन ने क्या बोला था कि भाई ten percent normal loss, ten percent किसका, ten percent of input, okay, ten percent of input. तो मैं अगर ये एक एग्जांपल ले रहा हूं, मान लो मैंने हंड्रेड केजी एज इनपुट लगाया, मैंने हंड्रेड केजी एज इनपुट लगाया, तो मुझे बताओ ए में कितना लगाऊंगा और बी में कितना लगाऊंगा। क्वेश्चन ने बताया था मेरे को, रेशियो मेरा कितना है, फोर्टी परसेंट एंड सिक्सटी परसेंट। तो अगर मेरे को सौ केजी लगाना है as input, as material input, तो फोर्टी परसेंट लगेगा, नहीं फोर्टी नहीं सिक्सटी है ये, फोर्टी की सिक्सटी है, ए तो मेरा फोर्टी ही है, बी मेरा सिक्सटी है, ये मेरा सिक्सटी है। तो भाई सौ का फोर्टी परसेंट फोर्टी के जी और बी का सिक्सटी परसेंट मतलब सौ का सिक्सटी परसेंट यानी सिक्सटी के जी, कितना लग गया, सौ के जी। तो सौ के जी क्या है मेरा इनपुट। बट क्वेश्चन ने मुझे क्या बोला कि नॉर्मल लॉस मेरा कितना है, normal loss ten percent of input, यानी सौ का टेन परसेंट, तो माइनस कर दो टेन के जी, तो ये क्या आ गया मेरा स्टैंडर्ड आउटपुट। मतलब अगर मैं सौ केजी का इनपुट लगाऊं तो नब्बे केजी का प्रोडक्शन हो जाना चाहिए। मेरे वर्ड पे फोकस करना, स्टैंडर्ड मतलब चाहिए। तो अगर सौ लगाऊं तो नब्बे का आउटपुट आना चाहिए। तो इस बात को क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं, इसी बात को क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं कि अगर मुझे नब्बे केजी का आउटपुट चाहिए, है, अगर मुझे नब्बे केजी का आउटपुट चाहिए तो मुझे लगाने पड़ेंगे चालीस केजी ए के और मुझे लगाने पड़ेंगे साठ केजी बी के। ये क्या है मेरा स्टैंडर्ड मटेरियल, स्टैंडर्ड क्वांटिटी। बात सही कह रहा हूं भाई, सौ लगाऊंगा नब्बे बनेगा, इसको मैंने घुमा दिया, नब्बे लगाने के लिए चालीस ए और साठ लगाना पड़ेगा बी। तो मुझे ये बताओ, क्या मैं इस इंफॉर्मेशन के बेस पर यहां पर ये निकाल सकता हूं budgeted input for one unit of output, one unit of output. क्या था इसका फॉर्मूला? इसका फॉर्मूला था total budgeted material divide by Total budgeted output. तो अगर बात करूं मैं ए की, मटेरियल ए, और अगर बात करूं मटेरियल बी की, तो क्या निकाल सकता हूं मैं ये? सोच के बताओ। बिल्कुल जी, देखो नब्बे केजी, नब्बे केजी बनाने के लिए ए का लगाना चाहिए चालीस और बी का लगाना चाहिए साठ। तो चालीस बटा नब्बे हो जाएगा मेरा फॉर ए और साठ बटा नब्बे हो जाएगा मेरा फॉर बी। और ये क्या है मेरा? This is my budgeted input for one unit of output. इसको एब्जॉर्ब करो, budgeted input for one unit of output, यानी आउटपुट की एक यूनिट को बनाने में हमें कितना इनपुट लगाना चाहिए, हमें कितना इनपुट लगाना चाहिए। देखो मैं ये बात समझता हूं, Standard Costing वाला चैप्टर फॉर्मूले बहुत हैं, इसलिए कई बार आपको लगेगा कि यार इस चैप्टर को मैं छोड़ दूं क्या, बट मैं आपको बोलूंगा मत छोड़ो, क्योंकि एमसीक्यू आने के बाद इस चैप्टर की वेटेज मेरे हिसाब से अब एग्जाम्स में बढ़ जाएगी। बिकॉज एमसीक्यू वाले क्वेश्चन में डालेगा, एमसीक्यू वाले क्वेश्चन में डालेगा इंस्टीट्यूट वेरिएंस निकालो, और डिस्क्रिप्टिव वाले क्वेश्चन में डालेगा डेटा निकालो, वेरिएंस देगा डेटा निकालने के लिए बोलेगा। तो भाई टारगेट अगर सौ नंबर का है तो जाहिर सी बात है हर चैप्टर, हर कॉन्सेप्ट, हर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। The cost records for a period show the following usage. Underline करो वर्ड यूसेज, किसकी बात कर रहा है ये? Actual usage. तो गिवन है नब्बे केजी मटेरियल ए यूज किया एट ए कॉस्ट ऑफ अठारह पर केजी। अठारह पर केजी मेरा क्या है? AP, actual price of material. फिर 110 केजी यूज किया material B at a cost of चौंतीस पर केजी। चौंतीस पर केजी मेरा क्या है? एपी। तो ध्यान देना एम फोर को निकालने में एपी का इस्तेमाल होता है, तो अठारह और चौंतीस लिख दूं यहां पर, अठारह और चौंतीस, ये क्या है मेरा एपी। तो देखो एसपी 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 एपी तो मैंने लिख लिया। अब मुझे क्या चाहिए? मुझे चाहिए ए क्यू। तो ये रहा नब्बे केजी और ये रहा वन हंड्रेड टेन, ये दोनों मेरा क्या है? ए क्यू, यानी एक्चुअल क्वांटिटी कंज्यूम्ड। आइए जरा एम थ्री और एम फोर में ए क्यू का इस्तेमाल है, तो ये रहा एम ए क्यू, तो नब्बे और एक सौ दस के जी, फिर ये रहा ए क्यू, तो नब्बे और एक सौ दस के जी। अब आपस में अगर इंफॉर्मेशन को मल्टीप्लाई करके ऐड कर दूं, भाई बीस गुना नब्बे अठारह सौ, तीस गुना एक सौ दस तैंतीस सौ, और ऐड कर लो इक्यावन सौ, तो ये आ गया मेरा एम थ्री। फिर अठारह गुना नब्बे सोलह सौ बीस, चौंतीस गुना एक सौ दस सैंतीस चालीस, कितना आ गया मेरा पाँच हज़ार तीन सौ साठ, यानी एम फोर। तो लीजिए मेरा एम थ्री एम फोर तो आ गया। अब मुझे क्या निकालना है? एम टू। एम टू के लिए मुझे क्या निकालना है? मुझे निकालना है R S Q. R S Q क्या मतलब है आर क्यू उसका? रिवाइज स्टैंडर्ड क्वांटिटी। इसको निकालने की टेक्निक क्या है? तो टेक्निक मैंने लिखी है, आओ। मैंने बोला है कि जो भी आपका एक्चुअल क्वांटिटी है मटेरियल की जो कंज्यूम हुई है, उसे डिवाइड कर दो स्टैंडर्ड क्वांटिटी रेशियो के अंदर, उसे डिवाइड कर दो स्टैंडर्ड क्वांटिटी रेशियो के अंदर। तो ध्यान दीजिए यहां पर एक्चुअल क्वांटिटी कंज्यूम्ड कितनी है, तो देखो नब्बे केजी कंज्यूम हुआ ए।
और 110 केजी कंज्यूम हुआ बी, यानी कुल कितना कंज्यूम हुआ 200 केजी। तो टेक्निक क्या बोलती है, 200 केजी को 40 एंड 60 परसेंट में बांट दो, 40 टू 60, तो 200 को बांटो 40 टू 60 के अंदर, तो आ जाएगा 80 और 120। तो लो जी आर एस क्यू आ गया। उसके बाद 20 गुना 80 आ गया 1600, 30 गुना 120 आ गया 3600, 1600 प्लस 3600 आ गया 5200, तो आ गया मेरा M2। अब रह गया मेरा सिर्फ एक M1। M1 के लिए मुझे क्या चाहिए, एस क्यू ए ओ। तो आओ जरा क्वेश्चन को आगे बढ़े। क्वेश्चन ने क्या बोला, द क्वांटिटी प्रोड्यूस्ड, जब वर्ड आ गया प्रोड्यूस्ड तो समझ जाओ यह है मेरा आउटपुट। कौन से वाला, एक्चुअल वाला। तो क्या बनाया हमने, हमने बनाया एक सौ बयासी KG of good output. Okay, हमें निकालना है एस क्यू ए ओ। तो एस क्यू ए ओ का फॉर्मूला क्या होता है, ये होता है जी फॉर्मूला, एक्चुअल आउटपुट गुना budgeted input for one unit of output. अब जरा ध्यान देना, आपका जो बजटेड इनपुट है, आपका जो बजटेड इनपुट है, ये तो निकाला था हमने चालीस बटा नब्बे, साठ बटा नब्बे, है ना। तो भाई हमारे पास ये इंफॉर्मेशन तो है, तो ये रहा चालीस बटा नब्बे और ये रहा साठ बटा नब्बे। एक्चुअल आउटपुट जो क्वेश्चन में गिवन है कितना, एक सौ बयासी के जी, एक सौ बयासी, एक सौ बयासी। तो लो जी मेरा आ गया मटेरियल ए का एस क्यू ए ओ और ये S Q A O for material B अस्सी पॉइंट अठासी और एक सौ इक्कीस पॉइंट तैंतीस। तो आइए इन दोनों इन्फॉर्मेशन को अभी मैं ऊपर लिख देता हूँ। तो ये टेबल में लिख दिया मैंने अस्सी पॉइंट अट्ठासी, एक सौ इक्कीस पॉइंट तैंतीस, मल्टीप्लाई करा ये आ गया, मल्टीप्लाई करा ये आ गया, दोनों को ऐड करा ये आ गया। तो मेरा एम वन भी आ गया, एम टू भी आ गया, एम थ्री भी आ गया, एम फोर भी आ गया। M one, M two, M three, M four आने के बाद आपको ये फॉर्मूले की सीक्वेंस याद होनी चाहिए कि इसको घटाने पर क्या निकलेगा। और याद करने का बेस्ट तरीका है इस इमेज के बेस पे याद कर लो। ये इमेज आपको हेल्प करेगी चीजों को अच्छे से रिकॉल करने के अंदर, अच्छे से रिमेंबर करने के अंदर, कोई गड़बड़ कभी नहीं होगी। तो आइए, ये रहा मेरा answer, material cost variance M one minus M four, M one, M two, M three, M four, इन चारों की वैल्यू तो आप जानते ही हो, ये रही, ये आपके M one, M two, M three, M four. तो बस सिंपली करना क्या है, फॉर्मूले में फिट कर दो, cost variance M one minus M four, usage M one minus M three, price M three minus M four, yield M one minus M two और mix M two minus M three. जो पॉजिटिव आए उसे बोल दो फेवरेबल, जो नेगेटिव आए उसे बोल दो एडवर्स। फेवरेबल वाले में एफ लिख दो, एडवर्स वाले में ए लिख दो। जो जहां पर हमें फायदा हुआ है तो एफ, जहां पे हमें नुकसान हुआ है ए। तो ये था मेरा मटीरियल वेरिएंसेस, ये था मेरा मटीरियल वेरिएंसेस। आइए इसके बाद बढ़ते हैं आगे, और अगला वेरिएंस है मेरा लेबर वेरिएंसेस। अगला है मेरा लेबर वेरिएंसेस। और क्या लिखा मैंने बीच में साथ में, विद एबनॉर्मल आइडल टाइम। ये होता क्या है एबनॉर्मल आइडल टाइम, आइए इसके बारे में बात करें। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले जो मैंने करवाया अभी आपको मटेरियल वेरिएंस, उसको थोड़ा सा आप एब्जॉर्ब करो।
हजम करो उसको, हजम। आपको मैं कुछ भी करवा दूं, कैसे भी करवा दूं, कोई टेक्निक लगा दूं, मगर आपने उस कॉन्सेप्ट को अगर हजम नहीं किया, मन में उतारा नहीं, कोई फायदा नहीं होगा। क्योंकि मैं आपके दिमाग के अंदर नहीं बैठ सकता। मैं आपके दिमाग में पहुंचाने के लिए मटेरियल को, एग्जाम्पल को सिंप्लीफाई कर सकता हूं। अल्टीमेटली आप ही हो जो उस फॉर्मूले को, उस टेक्निक को, उस डेरिवेशन को, उस लॉजिक को अपने दिमाग में उतारोगे। कैसे उतारोगे? कंसंट्रेशन के बेस पर। अगर ये चैप्टर पढ़ते पढ़ते आपका ध्यान बार बार कहीं और जा रहा है, आपके उन्हें कुछ और विचार चल रहे हैं, कोई झगड़ा, कोई दोस्त की पुरानी बात याद आ गई, कोई वीडियो याद आ गई, फलाने ने उस वीडियो में ये कहा था, मतलब कोई भी बात अगर आपके मन में चल रही है चैप्टर करते करते, इसका मतलब है आपका हंड्रेड परसेंट कॉन्सेंट्रेशन इसमें नहीं है। अच्छा, ये हंड्रेड परसेंट कॉन्सेंट्रेशन बनता कैसे? इसकी एक टेक्निक तो है, और टेक्निक क्या है कि जो भी आप पढ़ रहे हैं या जो भी आप मुझसे सीख रहे हैं या खुद से पढ़ रहे हैं, तो जैसे मैं कुछ बोल रहा हूं, जैसे मैंने बोला प्रोडक्शन मैनेजर, तो मन में इमेज बनाओ प्रोडक्शन मैनेजर की, कुछ भी इमेज, एक मोटा सा बंदा, कोट पहन रखी है, टाई पहन रखी है, बाल हल्के से उड़े हुए हैं, प्रोडक्शन मैनेजर। एक परचेज मैनेजर, एक एक इमेज बनाओ मन के अंदर, purchase manager, again coat tie पहन रखी है, टाई लंबी है इस बार, वो बाहर जाता है, माल खरीद के लाता है, परचेज मैनेजर। तो जो भी शब्द मैं बोल रहा हूं, अगर हर शब्द को आप मन में विजुअलाइज कर रहे हो, उसकी इमेज बना रहे हो, तो आप इस तरीके से अपने कॉन्सेंट्रेशन को पा सकते हो। जैसे मैं बात करता हूं लेबर वेरिएंसेस की, मैं बताऊंगा आपको लेबर वेरिएंस का मतलब है कि जब लेबर ने हमारे यहां पर काम किया तो खर्चा हमें आएगा, हमें लेबर कॉस्ट करनी है बियर, बट लेबर ने काम किस एफिशिएंसी से किया, क्या लेबर को हमें वेजेड एक्स्ट्रा पे करना पड़ा, इसकी वजह से लेबर कॉस्ट मेरी कम या ज्यादा होगी। अगर लेबर कॉस्ट मेरी कम हो रही है तो खुशी की बात है, लेकिन लेबर कॉस्ट अगर मेरी बढ़ रही है तो टेंशन की बात है। तो कहने का मतलब यह है कि लेबर वेरिएंस से जब मैं पढ़ाऊंगा तो जो मैं बोल रहा हूं उसकी मन में इमेज बनाते हुए चलो। जैसे बात करता हूं मैं एबनॉर्मल आइडल टाइम की, इसकी बात कर रहा हूं, एबनॉर्मल आइडल टाइम क्या होता है? पहली बात तो बात करते हैं आइडल टाइम क्या होता है। आइडल टाइम मतलब होता है वो टाइम जब प्रोडक्शन नहीं हुआ मगर कंपनी ने पेमेंट की। मतलब मेरी कंपनी में एक एम्प्लॉय बैठा है, मुझे पता है इसने प्रोडक्शन नहीं किया आज, या इसने इस समय प्रोडक्शन नहीं किया, ये कुछ और कर रहा था, मगर मुझे उसकी पेमेंट करनी पड़ रही है, इसको बोलते हैं आइडल टाइम। आइडल टाइम मतलब नॉन प्रोडक्टिव टाइम। तो मन में इमेज बनाओ ना, ये खाली कैसे बैठा होगा, है ना, तो मन में इमेज बनाओ। जैसे अब आइडल टाइम को मैं दो पार्ट में तोड़ता हूं, एक है नॉर्मल, एक है एबनॉर्मल। नॉर्मल मतलब लंच करने गया होगा, तो मन में इमेज बनाओ, हाँ लंच कर रहा है, आलू की सब्जी, रोटी, प्याज लेकर आया है, भाई लेबर है ना, उसी हिसाब से मैंने बोला यह है नॉर्मल। सुसु करने गया है, मन में इमेज बनाओ सुसु करने गया होगा। पानी पी रहा है, मन में इमेज बनाओ वहां पानी पी रहा है। यह है नॉर्मल आइडल टाइम। यहां पर मैं चाहकर भी एज एन एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को डांट नहीं सकता, कि भैया क्या कर रहे हो यार, तुम खाना खा रहे हो यार, हैं, प्रोडक्शन कौन करेगा, तुम्हारे पिताजी? नहीं कह सकता मैं ऐसा, because वो नॉर्मल आइडल टाइम है भाई। अगर वो काम वो नहीं करेगा ना तो दिक्कत हो जाएगी। मान लो उसे तेरी सुसु आ रहा है, बहुत तेज सुसु आ रहा है उसको, और हम जाने ना दें उसको, क्या होगा, वो ब्लास्ट कर जाएगा, पूरा जो प्रोडक्शन एरिया है गंदा कर देगा। तो नॉर्मल आइडल टाइम जाने दो, जाने दो। एक होता है एबनॉर्मल आइडल टाइम, और यहां पे किसकी बात कर रहा हूं मैं, एबनॉर्मल। क्या मतलब है एबनॉर्मल का? एबनॉर्मल का मतलब है वो आइडल टाइम जो कंपनी की गलती से हुआ है, मतलब कंपनी के मालिक की गलती। हाँ, जैसे मशीन खराब हो गई, टाइम पे रिपेयर नहीं करवाया, मशीन फटाका बोल गया, तो मन में इमेज बनाओ, मशीन फटाका बोलने की, धुआं निकलने की इमेज बनाओ। तो जैसे जैसे जो जो शब्द मैं बोलते जा रहा हूं उससे अगर आप मन में इमेज बनाते चलोगे तो धीरे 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 आप अपने माइंड को कॉन्सेंट्रेट कर लोगे जो आप पढ़ाई कर रहे हो उसके ऊपर, आपके मन में कोई और ख्याल नहीं आएंगे। ये टेक्निक फॉलो करो, बहुत जबरदस्त टेक्निक है। तो आइए बात करते हैं एबनॉर्मल आइडल टाइम। कंपनी के अंदर मशीन खराब हो गई, रिपेयर होने में लगे चार घंटे, सारे के सारे एम्प्लॉय खाली बैठे रहे, उन्होंने कोई प्रोडक्शन नहीं किया, बट मुझे उनको पेमेंट करना पड़ेगा। तो इस केस में क्या होगा, ध्यान देना, इस केस में क्या होगा, मेरा एक्चुअल आवर्स पेड ज्यादा होगा एक्चुअल आवर्स वर्कड से। कहने का मतलब है आज उन्होंने काम तो सिर्फ चार घंटे ही किया, बट मुझे पेमेंट करनी पड़ी आठ घंटे की। क्यों? क्योंकि बाकी चार घंटे मशीन खराब थी। अब जब मशीन खराब थी, एम्प्लॉय काम तो नहीं कर सकता ना, मशीन ही खराब है। वो बंदा आया होगा रिपेयर करने वाला, मशीन को उसने देखा होगा घूम फिर कर, भाई कहाँ धुआं निकला, कोई शॉर्ट सर्किट हो गया क्या, मशीन में क्या ग्रीस खत्म हो गया क्या, मशीन इतनी ओवरहीट क्यों हो गई है, मशीन को प्रॉपर कूलिंग मिल रही है कि नहीं मिल रही है, मशीन कहाँ पे रख दी लोगों ने, वहाँ पे गर्मी तो नहीं हुई ज़्यादा, टेम्परेचर क्या है बाहर का। तो जब वो रिपेयर एंड मेंटेनेंस कर रहा है, मेरा मतलब खाली बैठा हुआ है, बीड़ियाँ पी रहा है सिर्फ वो। तो ये क्या है मेरा एबनॉर्मल आइडल टाइम, इसे बोलते हैं एबनॉर्मल आइडल टाइम। तो ध्यान देना, तो ध्यान दो, जब मैं बात करता हूं लेबर की, जब मैं बात करता हूं लेबर वेरिएंस की, तो लेबर वेरिएंस वाले केस के अंदर भी हम निकालते हैं छह टाइप के वेरिएंस, हम निकालते हैं छह टाइप के वेरिएंस। तो आइए सबसे पहले हम निकालते हैं डायरेक्ट लेबर, है ना, शॉर्ट में डीएल है, बार बार बोलूंगा नहीं। हम निकालते हैं डायरेक्ट लेबर कॉस्ट वेरिएंस, सबसे बड़ा वेरिएंस होता है डायरेक्ट लेबर कॉस्ट वेरिएंस। इसको निकालने का फॉर्मूला होता है L one minus L five. अब देखो यहां पर मैंने L one, L two, L three, L four और एल फाइव को डिफाइन कर दिया। एल वन मतलब क्या, एस आर गुना एस एच ए ओ। यहां पर एस आर मतलब क्या है, एस आर का मतलब है एस आर का मतलब है स्टैंडर्ड वेज रेट, यानी अगर वर्कर हमारे पास एक घंटे काम करे तो उस एक घंटे काम करने के बदले हमें उसे कितना पेमेंट करना चाहिए। This is my S R. तो एस आर गुना एस एच ए ओ। अब सवाल है एस एच ए ओ क्या है, तो ध्यान दीजिए अभी हमने किया था एस एच ए, हमने किया था एस क्यू ए ओ, अभी हमने क्या किया था S Q A O, actual output बनने में कितनी क्वांटिटी मटेरियल लगना चाहिए। अब ये क्या है एस एच ए ओ, यानी एक्चुअल आउटपुट को बनने में कितने आवर्स लगने चाहिए। कुल मिला के मामला एग्जैक्टली सिमिलर है, जहां पे लिखा था क्वांटिटी वहां पे लिखा है आवर्स, और फॉर्मूला भी एग्जैक्टली सेम होगा एस एच ए ओ को निकालने का। आइए जरा तो देखिए एक्चुअल आउटपुट गुना budgeted input for one unit of output, और यहां पर इनपुट का मतलब क्या है, यहां पर इनपुट का मतलब अब है लेबर आवर। पहले क्या था मटेरियल, देखो पहले वहां पे क्या था, इसको निकालने का फॉर्मूला टोटल बजटेड मटेरियल, अब मैंने क्या लिख दिया total budgeted labour hours divide by total budgeted output. कुल मिलाकर exactly similar to S Q A O, exactly similar. तो ये आ गया मेरा एस एच ए ओ, ऐसे आ जाएगा मेरा एल वन। फिर एल टू का फॉर्मूला क्या है, एस आर गुना R S H. S R तो पता ही है आपको स्टैंडर्ड वेज रेट, और आर एस एच मतलब क्या, आर एस एच का मतलब है रिवाइज्ड स्टैंडर्ड आवर्स। वहां पे क्या था R S Q, revised standard quantity. तो ध्यान दीजिए वहां पे क्या बोला था मैंने, एक्चुअल क्वांटिटी जो कंज्यूम की है उसको बांटो स्टैंडर्ड मटेरियल मिक्स रेशो में, और यहां पे क्या बोल रहा हूं मैं, एक्चुअल आवर्स जो वर्क किया है उसको बांटो स्टैंडर्ड लेबर मिक्स रेशो में, again similar R S H. Okay, इसके बाद है एल थ्री, एस आर गुना A H W. A H W का मतलब है एक्चुअल आवर्स वर्कड, एम्प्लॉय ने हमारी कंपनी में कितने घंटे एक्चुअल में काम किया है, मतलब प्रोडक्शन किया है। ओके, फिर इसके बाद है एल फोर, एल फोर मतलब एस आर गुना A H P. S R मतलब पता ही है स्टैंडर्ड वेज रेट, और ए एच पी मतलब ए एच पी मतलब है एक्चुअल आवर्स पेड, उसे कितने घंटों की हमने एक्चुअल में पेमेंट की है, इसे बोलते हैं ए एच पी। फिर इसके बाद है एल फाइव, एल फाइव का मतलब है ए आर गुना A H P. A R मतलब एक्चुअल वेज रेट और ए एच पी मतलब एक्चुअल आवर्स पेड। तो एल वन कैसे निकलेगा बता दिया, एल टू कैसे निकलेगा बता दिया, एल थ्री कैसे निकलेगा बता दिया, एल फोर कैसे निकलेगा बता दिया, एल फाइव कैसे निकलेगा बता दिया। अब हम बात कर रहे थे टाइप्स ऑफ लेबर वेरिएंसेस की। तो सबसे पहले आता है डायरेक्ट लेबर कॉस्ट वेरिएंस। फिर इसको ना हम इसको ना हम तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। एक इसमें आता है डायरेक्ट लेबर एफिशिएंसी वेरिएंस, एक इसमें आता है एबनॉर्मल आइडल टाइम वेरिएंस, और एक इसमें आता है डायरेक्ट लेबर रेट वेरिएंस।
रेट मतलब वेज रेट। अच्छा, एफिशिएंसी को मैं दो पार्ट में तोड़ता हूं, डायरेक्ट लेबर यील्ड वेरिएंस और डायरेक्ट लेबर मिक्स वेरिएंस। अच्छा, यील्ड वेरिएंस को रिवाइज्ड वेरिएंस या सब एफिशिएंसी वेरिएंस भी कहते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि निकालो रिवाइज्ड लेबर वेरिएंस, समझ जाना यील्ड की बात कर रहा है। क्वेश्चन बोले निकालो सब एफिशिएंसी वेरिएंस, समझ जाना यील्ड की बात कर रहा है। तो भाई जिन बच्चों ने मुझसे किया है उनको तो पता ही है बॉक्स अप्रोच। अब बात करते हैं एबनॉर्मल आइडल टाइम की। तो देखो ये बात तो कंफर्म है, ये बात तो कंफर्म है कि एबनॉर्मल आइडल टाइम वाले केस के अंदर actual hours worked shall be less than actual hours paid, है ना। अब इसको लिखा था मैंने उल्टा, अभी लिखा था मैंने ए एच पी बड़ा होगा, अब मैंने लिख दिया ऐसे ए एच पी छोटा होगा, तो बात तो एक ही है। तो मैंने क्या बोला, जब actual hours worked is less than actual hours paid, काम किया चार घंटे के लिए पेमेंट करी छह घंटे की, काम किया छह घंटे के लिए पेमेंट करी आठ घंटे की। तो एक बात बताना चाह रहा था मैं आपको, जब भी क्वेश्चन में एबनॉर्मल आइडल टाइम वेरिएंस आएगा ये ऑलवेज एडवर्स आएगा, ये खास बात है, ऑलवेज एडवर्स। क्यों? ऐसा कभी नहीं हो सकता कि वर्कर दस घंटे की पेमेंट ले और बारह घंटे काम करे। क्या लगता है आपको ऐसा है हिंदुस्तान के अंदर, दस घंटे की पेमेंट ले और बारह घंटे काम करे? अरे बल्कि मैं तो कहता हूं दस घंटे की पेमेंट ले और ईमानदारी से दस घंटे काम कर ले, ये बड़ी बात है। ऐसी कहां उम्मीद कर रहे हो कि दस घंटे की तो पेमेंट देंगे और बारह घंटे काम करेगा? ऐसे लोग है ही कहां, बहुत कम, करोड़ों में कोई एक। दस घंटे की पेमेंट तो बारह घंटे काम करेगा, ऐसे बंदे नहीं मिलेंगे आपको। तो भाई साहब आपका जो एबनॉर्मल आइडल टाइम है ना ऑलवेज एडवर्स होगा। तो सवाल ये है, तो सवाल ये है कि जब एबनॉर्मल आइडल टाइम आएगा तो ये गलती किसकी होगी? देखो जब भी कंपनी के अंदर abnormal idle time labour variance आएगा, गलती सिर्फ और सिर्फ होगी मैनेजमेंट की। जैसे फैक्ट्री में आग लग गई, एबनॉर्मल सिचुएशन, इस पर इंप्लॉय कंट्रोल नहीं कर सकते। मशीन फूक गई, ब्लास्ट हो गया, इस पर इंप्लॉय कंट्रोल नहीं कर सकते। फैक्ट्री के अंदर पावर कट हो गया, इस पर इंप्लॉय कंट्रोल नहीं कर सकते। फैक्ट्री के अंदर मटेरियल खत्म हो गया, मटेरियल है ही नहीं, अब क्या बनाएं, इस पर इंप्लॉय कंट्रोल नहीं कर सकते। ये जिम्मेदारी है टॉप मैनेजर्स की, यानी परचेज मैनेजर्स की जिम्मेदारी है, कंपनी के जनरल मैनेजर की जिम्मेदारी है, प्रोडक्शन मैनेजर की जिम्मेदारी है। लेकिन लेबर की गलती नहीं है भाई साहब इसके अंदर, यहाँ पे लेबर को पिटाई नहीं होनी चाहिए, समझे। तो आइए जरा सबसे पहले बात करते हैं डायरेक्ट लेबर कॉस्ट वेरिएंस को निकालने के फॉर्मूले की। तो ये होता है L one minus L five, ऐसे आता है डायरेक्ट लेबर कॉस्ट वेरिएंस। फिर निकालते हैं L one minus L three, इसको बोलते हैं डायरेक्ट लेबर एफिशिएंसी वेरिएंस। फिर L three minus L four, इसको बोलते हैं एबनॉर्मल आइडल टाइम वेरिएंस। फिर L four minus L five, इसको बोलते हैं रेट वेरिएंस। फिर L one minus L two, इसको बोलते हैं डायरेक्ट लेबर यील्ड वेरिएंस। और L two minus L three, इसको बोलते हैं डायरेक्ट लेबर मिक्स वेरिएंस। तो आपको फॉर्मूलों को याद रखना है with the help of this image. ये इमेज आपको बहुत हेल्प करेगी फॉर्मूलों को अच्छे से याद रखने के अंदर। तो ये था जी कॉन्सेप्ट। Standard Costing वाला चैप्टर है, एक एक कॉन्सेप्ट बहुत दमदार है।
देखो दमदार से मुझे बात याद आई, दमदार कौन होता है एग्जाम के अंदर, कॉन्फिडेंट कौन होता है एग्जाम के अंदर? जिसने दमदार प्रैक्टिस की हो, जिसने दमदार रिवीजन की हो। अच्छा, ऐसे कोई खास बच्चे होते हैं क्या? ये नहीं, बच्चे तो वही होते हैं, बस काम पूरा करते हैं। जितनी बार बोले उनको पुरुषोत्तम सर costing में रिवाइज करना, वो रिवाइज करते हैं। मैंने बोला ABC Analysis करो, अपने हर क्वेश्चन को कैटेगरी ए बी सी में डिवाइड करो, वो करते हैं। मैंने बोला एक चैप्टर एक बार में पूरे कॉन्सेंट्रेशन से पढ़ाई करो, वो पढ़ते हैं। मैंने कहा रिवीजन समरी बुक दो से तीन बार पढ़ो, वो पढ़ेंगे। मैंने कहा मॉक टेस्ट पेपर तीन से पांच बार करो, वो करेंगे। तो दमदार से मतलब होता है जो बात को फॉलो करे, जो उस पर काम करे। भाई आपको सीए बनना है, कैसे बनना है? पढ़ाई करनी है। पढ़ाई कैसे करनी है? टीचर बता रहा है आपको, तो टीचर जो बता रहा है उसको फॉलो करो। जैसे मान लो किसी को एक्टर बनना है, भाई एक्टर बनना है तो क्या करना पड़ेगा? एक्टिंग सीखनी पड़ेगी। एक्टिंग सीखने गए सर के पास, सर ने बोला आवाज की ऐसे रिहर्सल करो, बॉडी को ऐसे टोन करो, रिहर्सल्स करो, प्रैक्टिस करो, थिएटर करो, प्ले करो, मूवीज देखो, चीजों को सीखो, समझो, पढ़ो, करना पड़ेगा भाई। नहीं करोगे नहीं बनोगे, सिंपल सी बात है। तो दमदार बनना है तो मेहनत तो करनी पड़ेगी। चलिए पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन को। क्वेश्चन नंबर तीन कहता है NPX limited uses standard costing system for manufacturing of its product X। किसकी बात कर रहे हैं हम? प्रोडक्ट एक्स को बनाने की बात कर रहे हैं। क्या नाम है हमारे फिनिश गुड्स का? X। Following is the budgeted data given in relation to labour hours for manufacture of one unit of product X. सोचो प्रोडक्ट की एक यूनिट को बनाने में कितने घंटे लगने चाहिए, वो नीचे गिवन है। तो बेसिकली क्या गिवन है? ये गिवन है आपको, ये गिवन है आपको budgeted input, budgeted input for one unit of output. और यहां पे क्या मतलब है इनपुट का? यहां पर इनपुट का मतलब है लेबर आवर्स, यानी एक फिनिश गुड्स को बनने में स्किल्ड के दो घंटे, सेमी स्किल्ड के तीन घंटे और अनस्किल्ड के पांच घंटे लगने चाहिए। फिर गिवन है रेट छह, चार और तीन। ये क्या है मेरी? ये है मेरी S R, standard rate. Okay. फिर गिवन है in the month of January total ten thousand units were produced. ये क्या है मेरा? प्रोड्यूस्ड मतलब एक्चुअल आउटपुट। तो ध्यान देना, मुझे यहां पर गिवन है एक्चुअल आउटपुट और मुझे यहां पर गिवन है budgeted input for one unit of output. तो क्या लगता है आपको दोनों इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल करके मैं एस एच ए ओ निकाल सकता हूं? S H A O simple है, दस हजार गुना दो, दस हजार गुना तीन, दस हजार गुना पांच आ जाएगा मेरा एस एच ए ओ। फॉर्मूला क्या होता है इसका? एक्चुअल आउटपुट गुना budgeted input for one unit of output. आइए इसके बाद बढ़ते हैं आगे।
हमें गिवन है एक्चुअल डेटा, लेबर्स के लगे हैं अट्ठारह हज़ार घंटे, सेमी स्किल के लगे हैं तैंतीस हज़ार घंटे और अनस्किल्ड के लगे हैं अट्ठावन हज़ार घंटे, टोटल लगे हैं एक लाख नौ हज़ार घंटे। फिर गिवन है रेट, ये कौन सा रेट है? ये है मेरा एक्चुअल रेट, ठीक है, सात रुपए, साढ़े तीन रुपए और चार रुपए। फिर उसके बाद है एक्चुअल आइडल टाइम, ब्रैकेट में लिखा हुआ है एबनॉर्मल ड्यूरिंग द मंथ। ऊपर क्या गिवन है मुझे? मुझे ऊपर गिवन है कितने घंटे की पेमेंट की हमने, ए एच पी, और ये मुझे गिवन है कितने घंटे उन्होंने काम नहीं किया, बिकॉज दिस इज एबनॉर्मल। तो मैं अगर आपसे पूछूं कि मुझे निकालना है A H W, A H W निकालना है मुझे, कैसे निकालोगे? तो सिंपल सी बात है भाई, ए एच पी में से माइनस कर दोगे एबनॉर्मल टाइम। अठारह हजार घंटे की पेमेंट करी बट पांच सौ घंटे काम नहीं करा, इसका मतलब है सत्रह हजार पांच सौ घंटे काम किया। तैंतीस हजार घंटे पेमेंट करी बट काम नहीं किया सात सौ घंटे, इसका मतलब है तैंतीस माइनस सात सौ, बत्तीस हजार तीन सौ घंटे काम किया। अट्ठावन हजार घंटे की पेमेंट करी और आठ सौ घंटे काम नहीं हुआ, इसका मतलब है सत्तावन हजार दो सौ घंटे काम हुआ। तो A H W and A H P, समझ गए। रिक्वायरमेंट है मेरी दो, requirement A and requirement B. पहले बात करें रिक्वायरमेंट नंबर ए की और निकालना है लेबर वेरिएंस। आइए जरा, तो ये बना रखी मैंने टेबल, वो ये देखो एल वन में क्या क्या आएगा, एल टू में क्या क्या आएगा, एल थ्री में क्या क्या आता है, एल फोर में क्या, एल फाइव में क्या। हेडिंग क्या है, S R S R S R S R A R, फिर A H P A H P A H W R S H and S H A O. और मेरे बनेंगे यहाँ पर लेफ्ट साइड में तीन रो, एक होगी स्किल्ड वर्कर की, एक होगी सेमी स्किल्ड की और एक होगी अनस्किल्ड की। सबसे पहले पूछता हूं आपको क्वेश्चन के अंदर क्या एस आर गिवन है, क्वेश्चन के अंदर क्या आपको स्टैंडर्ड वेज रेट गिवन है? आंसर इज यस, छह चार तीन। सर कहाँ गिवन है? ये तो नहीं, छह चार तीन, तो ये रहा छह रुपए, छह रुपए, छह रुपए, छह रुपए स्किल्ड का, फिर ये रहा चार रुपए, चार रुपए, चार रुपए, चार रुपए सेमी स्किल्ड का, और ये रहा तीन रुपए, तीन रुपए, तीन रुपए और तीन रुपए अनस्किल्ड का। क्या क्वेश्चन में ए आर गिवन है? आंसर इज यस, सात, साढ़े तीन, चार। आओ भाई, ए आर सात रुपए स्किल्ड का है, साढ़े तीन है सेमी स्किल्ड का और चार है अनस्किल्ड का। अगली इंफॉर्मेशन, क्या मुझे क्वेश्चन में ए एच पी गिवन है? ए एच पी मेरे को चाहिए एल फोर के लिए, एल फाइव के लिए। आंसर इज यस, ये रही मेरी ए एच पी, अठारह हजार, तैंतीस हजार, अट्ठावन हजार। तो मल्टीप्लाइड बाई अठारह, मल्टीप्लाइड बाई तैंतीस हजार, मल्टीप्लाई बाई फिफ्टी एट थाउजेंड। फिर मुझे चाहिए ए एच डब्ल्यू, तो कैसे निकलेगा ए एच डब्ल्यू? तो भाई A H P minus abnormal time. तो आइए जरा, ये रहा मेरा working note A H W को निकालने का। तो A H P minus abnormal time, ये आ गया डब्ल्यू। फिर actual paid abnormal time minus कर दूँ, ये आ गया डब्ल्यू। फिर A actual hours paid minus abnormal time, ये आ गया एक्चुअल आवर्स वर्कड। तो सत्रह पाँच सौ, बत्तीस तीन सौ और सत्तावन दो सौ, तो सत्रह पाँच सौ, बत्तीस तीन सौ, सत्तावन दो सौ। ये क्या है मेरा एक्चुअल आवर्स वर्क्ड। अब उसके बाद बढ़ते हैं आगे, इसके बाद चाहिए मेरे को R S H, revise standard hours. तो मैंने क्या कहा था, जितने घंटे एक्चुअल में काम किया है, यानी जो मेरा ए एच डब्ल्यू है उसको बांट दो स्टैंडर्ड लेबर रेशो में। तो ध्यान देना, मेरा स्टैंडर्ड लेबर रेशो मुझे ये गिवन है भाई, एक को बनने में दो घंटे इसके, तीन घंटे इसके और पांच घंटे इसके लगने चाहिए। तो रेशो मेरा क्या आ गया, two is to three is to five. Okay, मेरे टोटल एक्चुअल आवर्स वर्क कितने, तो मेरे टोटल एक्चुअल आवर्स वर्क दिए रहे एक लाख सात हजार। तो एक लाख सात हजार को two is to three is to five में बांट दो, तो ये आ गया मेरा रिवाइज स्टैंडर्ड आवर्स। ये मेरा है रिवाइज्ड स्टैंडर्ड आवर्स, एक लाख सात हजार डिवाइड बाई टेन गुना टू। हाँ, तो ये मेरा आर एस एच है, इसको काट दो, लिखा ना एस एच, इसे काट दो, आर एस एच है मेरा ये इक्कीस चार सौ, बत्तीस एक सौ और तिरपन पाँच सौ। तो यहाँ पे लिखा मैंने इक्कीस चार सौ, फिर लिखा मैंने बत्तीस एक सौ और लिखा मैंने तिरपन पाँच सौ। इसके बाद मुझे क्या चाहिए, मुझे एल वन के लिए चाहिए एस एच ए ओ। तो भाई एस एच ए ओ बड़ा सिंपल है ये तो, ये तो मैंने बताया था आपको, टेन थाउजेंड यूनिट्स हमारी एक्चुअल आउटपुट है और एक को बनने में दो घंटे इसके, तीन घंटे इसके और पांच घंटे इसके लगने चाहिए, मतलब बीस हजार घंटे स्किल्ड के, तीस हजार घंटे सेमी स्किल्ड के, पचास हजार घंटे अनस्किल्ड के, तो बीस तीस पचास। तो ये हो गया मेरा बीस हजार, ये हो गया मेरा तीस हजार, ये हो गया मेरा पचास हजार। सारी इंफॉर्मेशन को आपस में कर दो मल्टीप्लाई और निकाल लो टोटल हर किसी का। तो ये आ गया मेरा एल वन, ये आ गया मेरा एल टू, ये आ गया मेरा एल थ्री, ये आ गया मेरा एल फोर और ये आ गया मेरा एल फाइव। उसके बाद ये फॉर्मूले जो आपको मैंने बताए थे, सिंपल ये L one minus L five कर दो, आंसर आ जाएगा। L one minus L three कर दो, एफिशिएंसी आ जाएगा। L three minus L four कर दो, एबनॉर्मल आइडल टाइम वेरिएंस आ जाएगा। L four minus L five कर दो, रेट वेरिएंस आ जाएगा। L one minus L two कर दो, यील्ड वेरिएंस आ जाएगा। और L two minus L three कर दो, मिक्स वेरिएंस आ जाएगा। तो ये है मेरा रिक्वायरमेंट नंबर वन का आंसर। रिक्वायरमेंट नंबर वन का आंसर मेरा ये रहा। आइए इसके बाद बढ़ते हैं आगे और इसके बाद रिक्वायरमेंट नंबर बी पे आते हैं। Requirement number B, requirement number B B कहती है also show the effect on labour rate variance. देखो पहली बात तो कंफर्म ये हो गई कि रिक्वायरमेंट नंबर टू मुझे क्या निकालना है, मुझे निकालना है डायरेक्ट लेबर रेट वेरिएंस। क्या फॉर्मूला था रेट वेरिएंस का? इसका फॉर्मूला होता है L four minus L five, यानी सिर्फ ये माइनस ये। ओके, कहता है if five thousand hours of skilled labour are paid at five point five per hour and balance were paid at seven per hour. क्या मतलब इसका? ये किसकी बात कर रहा है? सिर्फ ये बात कर रहा है सिर्फ स्किल्ड की। इसका मतलब है ये जो मेरी टेबल है जो मैंने बनाई है सारे वेरिएंस के लिए, ध्यान दीजिए, ये जो मेरी टेबल है जो मैंने बनाई सारे वेरिएंस के लिए, मुझे फिर से बनानी पड़ेगी। और किसके लिए स्पेसिफिकली क्या बनाऊंगा मैं, एल फोर और एल फाइव, है ना। अच्छा खास बात, इसने क्या बोला, इसने बोला सिर्फ और सिर्फ कहाँ चेंज है, स्किल्ड लेबर में। इसका मतलब क्या हो गया, जो मेरा सेमी स्किल्ड और अनस्किल्ड का कैलकुलेशन है ये चार गुना तैंतीस, तीन गुना अट्ठावन, ठीक सेम रहेगा मेरा। अच्छा आइए जरा, इसने क्या बोला कि जो मेरे अट्ठारह हजार घंटे हैं, जो मेरे अट्ठारह हजार घंटे हैं, जो मेरे अट्ठारह हजार घंटे हैं उसके अंदर पांच हजार घंटों की पेमेंट तो करी है मैंने साढ़े पांच के हिसाब से, और बैलेंस की पेमेंट करी है मैंने सात के हिसाब से। तो बताओ किसकी बात कर रहा है ये, सोच के बताना, ये स्टैंडर्ड रेट की बात कर रहा है या एक्चुअल रेट की बात कर रहा है, सोच के बताओ। थोड़ा सा ट्रिकी है, थोड़ा सा ट्रिकी है, थोड़ा सोचो, थोड़ा सा ट्रिकी है। इसने बोला है एक्चुअल रेट के बारे में, कैसे पता लगा, लिखा है आर पेड, इसका मतलब है इसने बोला ये अट्ठारह हजार घंटों को ना दो पार्ट में ब्रेक कर रहा है। अभी क्या था, अभी हमने क्या बोला, पूरे के पूरे अठारह हजार घंटे सात रुपए से पे हुए हैं, सात रुपए पर आवर। बट ये क्या बोल रहा है, इसको दो पार्ट में ब्रेक करो, एक तो पांच हजार घंटे और बैलेंस कितने बचे फिर तेरह हजार घंटे, तेरह हजार घंटे। तो कह रहा है ये पांच की पेमेंट करी साढ़े पांच के हिसाब से, ओके, और तेरह की पेमेंट करी है मैंने सात के हिसाब से, ओके। कह रहा अब बताओ क्या इंपैक्ट पड़ा लेबर रेट वेरिएंस पे। तो देखो इन दोनों के बारे में तो कुछ नहीं बोला, ना सेमी स्किल्ड के बारे में बोला और ना अनस्किल्ड के बारे में बोला, मतलब इनसे तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, मेरे इंपैक्ट तो कोई पड़ेगा नहीं मेरे ऊपर। रिक्वायरमेंट नंबर टू की बात कर रहा हूं, फर्क सिर्फ और सिर्फ किससे पड़ेगा, इससे पड़ेगा। आओ जरा निकालूं कितना आ गया मेरा एल फोर फॉर स्किल्ड वर्कर, तो अट्ठारह गुना छह एक लाख आठ हजार माइनस, आओ जरा पांच हजार गुना साढ़े पांच प्लस तेरह हजार गुना सात, तो निकालो पांच हजार गुना साढ़े पांच और तेरह गुना सात, ये आ गया मेरा नेगेटिव आ रहा है दस हजार पांच सौ। तो लो जी, स्किल्ड लेबर का रेट चेंज करने की वजह से लेबर वेरिएंस दस हजार पांच सौ रुपए एडवर्स हो जाएगा। ये इंपैक्ट पड़ेगा लेबर रेट वेरिएंस के ऊपर। तो आंसर को मैंने यहां पर सिंप्लीफाई भी कर दिया और यहां पर सॉल्व कर रखा है जैसे स्टडी मैट में सॉल्व कर रखा है। इंपैक्ट पूछा था मुझसे, इंपैक्ट कितना है, इंपैक्ट है मेरा दस हजार पांच सौ ऑन स्किल्ड, तो यह मेरा इंपैक्ट ऑन स्किल्ड। अब बात करते हैं बाकी दो की, तो बाकी दो मेरे सेम रहेंगे, चार गुना तैंतीस माइनस साढ़े तीन गुना तैंतीस, तीन गुना अट्ठावन माइनस चार गुना अट्ठावन, वही सेम कहानी यहाँ पर एज it is same, सोलह पाँच सौ अट्ठावन, अट्ठावन हज़ार एडवर्स, तीनों को ऐड कर दो, ये आ गया मेरा बावन हज़ार एडवर्स। कुल मिलाकर बात क्या हुई है, कुल मिलाकर बात ये हुई है स्किल्ड सेमी स्किल्ड और अनस्किल्ड। इसका फिर से निकाला लेबर रेट वेरिएंस, इंपैक्ट सिर्फ इसकी वजह से आएगा, बाकी दोनों सेम रहेंगे जो पहले आ रहे थे वही, तीनों को ऐड कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। और आपका आंसर आ गया है fifty eight, fifty two thousand adverse, fifty eight नहीं फिफ्टी टू थाउजेंड एडवर्स। तो ये था मेरा labour rate variance, this was my labour rate variance. जरा होले होले चलो, हम भी पीछे हैं तुम्हारे। चलो भाई आगे बढ़े। ओवरहेड, अगला वेरिएंस है मेरा ओवरहेड। और मैं जानता हूं आपको डर लग रहा होगा कि सर ये वेरिएंस कहीं मेरा ओवर the head तो नहीं चला जाएगा। देखो ओवरहेड वाला वेरिएंस अगेन कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, ऊपर नहीं जाएगा, कॉन्सेप्ट में गड़बड़ कर दी भाग जाएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और करते हैं ओवरहेड। ध्यान दीजिए ओवरहेड मेरे दो तरीके के होते हैं, एक होते हैं वेरिएबल पार्ट और एक होता है फिक्स पार्ट, है ना। तो मेरे दो दो टाइप ऑफ वेरिएंसेस हैं, एक है मेरा वेरिएबल ओवरहेड वेरिएंसेस और एक है मेरा फिक्स ओवरहेड वेरिएंसेस। ओके, तो बेसिकली क्या है ना कि ओवरहेड वेरिएंस को निकालने के लिए हमें कुछ इन्फॉर्मेशन निकालनी पड़ती है। तो ध्यान देना जरा, मैं कुछ बात बताने वाला हूं आपको। देखो हमें निकालना है ओवरहेड वेरिएंस, ओके। इसको निकालने के लिए हमें कुछ इंफॉर्मेशन निकालनी पड़ती है, we have to calculate some information. और इन इंफॉर्मेशन को निकालने के लिए हमें कुछ और इंफॉर्मेशन निकालनी पड़ती है। कहने का मतलब है कि अगर मुझे निकालना है ओवरहेड वेरिएंसेस तो मुझे इंफॉर्मेशन दो बार निकालनी पड़ेगी। फॉर्मूले जो होंगे ओवरहेड वेरिएंस के वो होंगे इस इंफॉर्मेशन के बेस पर, लेकिन जो यहाँ पर इंफॉर्मेशन आएगी वो निकलेगी इस इंफॉर्मेशन के बेस पर। तो कहने का मतलब मेरा ये है कि वेरिएबल ओवरहेड वेरिएंस निकालने से पहले हमें ये बेसिक इंफॉर्मेशन निकालना आना चाहिए। और ये बेसिक इंफॉर्मेशन क्या है, ध्यान देना, यह है मेरी basic information for calculation of overhead और ये मेरी है specific information for calculation of overhead. पहले निकालूंगा बेसिक, बेसिक से निकालते हैं स्पेशल और स्पेशल से निकालते हैं ओवरहेड वेरिएंस। आगे बात समझ में? अच्छा, तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी भाई इंफॉर्मेशन निकालनी दो तरीके की मेरे को। अब वो इंफॉर्मेशन निकालनी कैसी है, आइए इसके बारे में बात करते हैं। देखो ओवरहेड निकालते वक्त हमें पांच टाइप ऑफ ओवरहेड निकालने आने चाहिए। देखिए यहां पर मैं बात कर रहा हूं बेसिक इंफॉर्मेशन की, यानी बेसिक कैलकुलेशन। देखो आउटपुट एब्जॉर्ब्ड ओवरहेड, पहला वर्ड है आउटपुट एब्जॉर्ब्ड ओवरहेड, दूसरा वर्ड है इनपुट एब्जॉर्ब्ड ओवरहेड, तीसरा वर्ड है पॉसिबल ओवरहेड, चौथा वर्ड है बजटेड ओवरहेड और पांचवा वर्ड है एक्चुअल ओवरहेड।
देखो पहले बात करता हूं मैं, सबसे पहले बात करता हूं, आइए इसकी इंफॉर्मेशन नंबर पांच, एक्चुअल ओवरहेड। इसका सिंपल मतलब है एक्चुअल में कितना खर्चा किया है, एक्चुअल में कितना वेरिएबल ओवरहेड इनकर हुआ है, एक्चुअल में कितना फिक्स्ड ओवरहेड इनकर हुआ है। Very very simple. और ये इंफॉर्मेशन नॉर्मली मुझे क्वेश्चन में गिवन होगी, जी मतलब गिवन। इंफॉर्मेशन नंबर चार, बजटेड ओवरहेड। इसका मतलब है कि मैंने कितना खर्चा होगा, क्या सोचा था इसके बारे में, यानी कि मेरा एस्टिमेटेड ओवरहेड कितना था प्रोडक्शन शुरू करने से पहले, उसको बोलते हैं बजटेड ओवरहेड। तो क्वेश्चन के अंदर आपको ये इंफॉर्मेशन भी नॉर्मली गिवन होगी। तो कहने का मतलब यह है कि पांच इंफॉर्मेशन के बेस पर जो बातें कर रहे हैं बेसिक इंफॉर्मेशन, उनमें से पांच इंफॉर्मेशन है, दो इंफॉर्मेशन तो ऐसी है जो नॉर्मली क्वेश्चन में आपको 99.99% गिवन होगी। अब तीन तरीके की इंफॉर्मेशन है जो आपको खुद से निकालनी पड़ेगी। एक है आउटपुट एब्जॉर्ब्ड ओवरहेड, एक है इनपुट एब्जॉर्ब्ड ओवरहेड और एक है पॉसिबल ओवरहेड। आइए इसके बारे में आपको बताता हूं मैं। सबसे पहले बताता हूं मैं आपको आउटपुट एब्जॉर्ब्ड ओवरहेड के बारे में। आउटपुट एब्जॉर्ब्ड ओवरहेड, यहां पर फोकस करो वर्ड आउटपुट के ऊपर। देखो इनपुट मतलब क्या होता है, जो हमने लगाया, जैसे मटेरियल, लेबर हमने लगाया। आउटपुट मतलब जो हमारा फिनिश गुड्स है। जैसे मैं भी, मैं क्या इनपुट लगा रहा हूं, मैं आपको पढ़ा रहा हूं, मैंने नोट्स बनाए इनपुट, लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूं इनपुट। फाइनल जब आपके क्लास बन के आ गई वो क्या कहलाएगा, आउटपुट। आगे बात समझ में, इनपुट में और आउटपुट में क्या डिफरेंस होता है, सिंपल सी बात है, ज्यादा डिफिकल्ट है ही नहीं। अगला वर्ड है मेरा एब्जॉर्ब्ड। क्या मतलब होता है एब्जॉर्ब का? एब्जॉर्ब का मतलब होता है कितना हमने रिकवर किया। याद करो हमने एक चैप्टर किया था जिसका नाम था ओवरहेड। क्या नाम था उसका? ओवरहेड। और वहां पर हमने अंडर रिकवरी और हमने ओवर रिकवरी निकालना सीखा था। याद करो वहां पर हम अमाउंट ओवरहेड एब्जॉर्ब का भी निकालना जानते थे, जानते थे। वहां पे मैंने आपको यही बताया था कि ओवरहेड रिकवरी रेट निकालने के छह मेथड है। पहला मेथड क्या था? As a percentage of DMC. दूसरा क्या था? As a percentage of labour cost. तीसरा क्या था? As a percentage of prime cost. चौथा क्या था? As a percentage of labour hour. पांचवा क्या था? As a percentage of machine hour. और छठा क्या था? As a percentage of output, यानी as a percentage of units, units of output था ये, यूनिट्स ऑफ आउटपुट। तो इन छह में अगर मैं इन पांचों को एक तरफा कर दूं तो ये पांचों टेक्निकल शब्द क्या है इनका? इनपुट। ये सब क्या है? मेरे इनपुट है। इससे क्या बन के आया? मेरा आउटपुट बन के आता है। तो ये पांच मेरे इनपुट बन के आता है आउटपुट। तो ध्यान दीजिए, जब मैं ध्यान दीजिए जब मैं ओवरहेड रिकवरी रेट, जब मैं ओवरहेड रिकवरी रेट निकालूंगा इनपुट के बेस पर, जैसे as a percentage of DMC, as a percentage of DLC, as a percentage of prime cost, machine hour, labour hours, तो उसे बोलूंगा इनपुट के बेस पे निकाला मैंने ओवरहेड रिकवरी रेट। और जब मैं निकालूंगा यूनिट्स के बेस पर तो मैं बोलूंगा निकाला मैंने आउटपुट के बेस पर, है ना। तो एक एग्जांपल ले रहा हूं मैं, अब एक एग्जांपल ले रहा हूं। मान लो मैंने एस्टिमेट किया, मैंने आइडिया लगाया कि भाई पूरे साल में मेरा ओवरहेड इनका होगा मान लो पांच लाख रुपए।
ठीक है। दूसरा मैंने एस्टिमेट किया कि पूरे साल में लेबर आवर्स लगेंगे मेरे मान लो एक लाख, ठीक है। तीसरा मैंने एस्टिमेट किया कि मान लो मैं बनाऊंगा एस्टिमेटेड आउटपुट और ये बनाऊंगा मैं टेन थाउजेंड यूनिट्स, ये मैंने ऐसा माना, ठीक है। क्वेश्चन के अंदर मेरे को दो इन्फॉर्मेशन और गिवन है इस एग्जांपल के अंदर। मान लो मुझे साल के आखिरी में गिवन है एक्चुअल लेबर आवर्स और मान लो मुझे गिवन है नाइन्टी थाउजेंड और मान लो मुझे क्वेश्चन में गिवन है एक्चुअल आउटपुट और मान लो ये गिवन है नौ हजार पाँच सौ, नौ हजार पाँच सौ। तो यह है मेरा क्वेश्चन। तो अगर मैं बात करूं, अगर मैं बात करूं निकालने की overhead recovery rate on the basis of input, कैसे निकालूंगा मैं? इनपुट मेरा क्या होता है? इनपुट होता है मेरा लेबर आवर्स। तो मैं क्या बोलूंगा भाई पांच लाख रुपए मेरे खर्चों के ऐसा मैंने माना था और मुझे लगता था एक लाख घंटे में काम करूंगा, इसका मतलब है मेरा रिकवरी रेट है पांच रुपए पर लेबर आवर। ओके, फिर मैं आपको बोलूं कि निकालो इस एक्चुअल लेबर्स के बेस पर कि आपने कितना ओवरहेड एब्जॉर्ब किया, आपने कितना ओवरहेड रिकवर किया। तो अब मैं क्या निकाल रहा हूं, मैं निकाल रहा हूं ओवरहेड रिकवर्ड, जिसको हम एब्जॉर्ब भी कहते हैं, जिसको हम चार्ज भी कहते हैं, on the basis of again input. तो भाई मैं क्या बोलूंगा, नब्बे हजार घंटे लेबर ने काम किया और एक घंटे के थे पांच रुपए पर आवर। इसका मतलब है पूरे साल में मैंने एब्जॉर्ब किए, मैंने रिकवर किए साढ़े चार लाख घंटे। इसको बोलते हैं इनपुट के बेस पर, इनपुट के बेस पर ओवरहेड को रिकवर करना। अच्छा, सेम एग्जांपल के अंदर मैं एक काम करने जा रहा हूं, ये बात समझ आ गई आपको यहां तक? इतनी बात पहले मुझे बताओ, क्या समझ में आ गई आपको? मुश्किल तो है ही नहीं। मैंने क्या करा, मैंने निकाला recovery rate on the basis of input और मैंने इनपुट के बेस पर निकाल दिया कितना एब्जॉर्ब हुआ। अच्छा, अगर मैं निकालूं overhead recovery rate on the basis of output, तो क्या बोलोगे आप? आप बोलोगे साहब कि हमने सोचा था कि खर्च करेंगे पांच लाख, हमने सोचा था कि हम बनाएंगे दस हजार यूनिट्स, तो कितना आ गया ये भाई पांच लाख डिवाइड बाई दस हजार। इसका मतलब है हमने सोचा था कि हम पचास रुपए पर यूनिट खर्चा रिकवर करेंगे फिनिश गुड्स प्रोडक्शन करते वक्त। अब मैं निकाल रहा हूं ओवरहेड रिकवर्ड, किसके बेस पर? आउटपुट के बेस पर। तो भाई मैंने कितनी बनाई है? मैंने बनाई है पचानवे सौ यूनिट्स और रिकवरी रेट है मेरा पचास रुपए, तो ये आ गया मेरा चार लाख पिचहत्तर हजार।
तो ये आ गया मेरा output absorbed on the basis of, sorry overhead absorbed on the basis of output. बात समझ में आ गई? तो मैं बात कर रहा था आउटपुट एब्जॉर्ब्ड ओवरहेड की। तो इसका जवाब यह है कि जब हम कि जब हम ओवरहेड की रिकवरी करते हैं on the basis of output तो उसे हम बोलते हैं आउटपुट एब्जॉर्ब्ड ओवरहेड। यानी कि अगर हम आउटपुट के बेस पे रिकवरी करें, आउटपुट के बेस पे निकालें कितना हमने चार्ज किया तो कितना अमाउंट रिकवर्ड आएगा, उसको बोलते हैं आउटपुट एब्जॉर्ब्ड ओवरहेड। लेकिन अगर वही काम करें हम on the basis of input तो कितना अमाउंट ऑफ ओवरहेड रिकवर होगा, उसको बोलते हैं इनपुट एब्जॉर्ब्ड ओवरहेड। देखो दोनों में अमाउंट डिफरेंट है, दोनों में अमाउंट डिफरेंट है, है ना। तो बात समझ में आ गई, आउटपुट के बेस पे करें तो कितना और इनपुट के बेस पे करें तो कितना। तो यहां पर मैंने आपको दो टर्म के मीनिंग बता दिए, एक है आउटपुट एब्जॉर्ब्ड और एक है इनपुट एब्जॉर्ब्ड। आउटपुट एब्जॉर्ब्ड का मतलब होता है कि अगर मैं अपने ओवरहेड की रिकवरी करूं on the basis of output तो कितना है मेरा आउटपुट एब्जॉर्ब्ड ओवरहेड। और इनपुट एब्जॉर्ब्ड का मतलब होता है कि अगर मैं ओवरहेड की रिकवरी करूं on the basis of input तो कितना होगा मेरा इनपुट एब्जॉर्ब्ड ओवरहेड। तो देखो इंफॉर्मेशन नंबर वन और टू और इंफॉर्मेशन नंबर फोर और फाइव समझ गया। अच्छा फोर मतलब क्या था, बजटेड, कि भाई कितना खर्चा होगा, एस्टिमेटेड। जैसे मैं इसी एग्जांपल के अंदर अगर आपसे बात करूं तो आपको पता भी नहीं पड़ा, मैंने आपको यहां पर बजटेड दिया है, यानी जो मैं एस्टिमेट करता हूं ना उसको बोलते हैं बजटेड। ये इंफॉर्मेशन नंबर चार थी। और क्वेश्चन के अंदर आपको एक्चुअल भी हमेशा गिवन होगा। आपके मन में डाउट आ रहा है सर ये आप किसकी बात कर रहे हो, वेरिएबल वाले की या फिक्स वाले की, कौन सा ओवरहेड? भाई मैं दोनों की बात कर रहा हूं, चाहे वेरिएबल हो चाहे फिक्स्ड हो, उसका नेचर यही होगा। अच्छा, उसके बाद आता है मेरा इंफॉर्मेशन नंबर तीन, पॉसिबल ओवरहेड। क्या वर्ड है पॉसिबल का मतलब क्या है? देखो पॉसिबल का मतलब है possible overhead in actual days. यहां पर बेसिकली टाइम पे डिपेंडेंट हूं मैं, डेज पे डिपेंडेंट हूं मैं, डेज पर। इसका मतलब क्या है कि जितने दिन एक्चुअल कंपनी ने काम किया है उन दिनों के अंदर कंपनी ने, उन दिनों के अंदर कंपनी को जो पॉसिबल प्रोडक्शन होना चाहिए था उसके बेस पर कितना रिकवर किया ओवरहेड। इसको मैं और सिंप्लीफाई करता हूं पॉसिबल ओवरहेड को। देखो पॉसिबल ओवरहेड ये निकलता है on the basis of possible output, और पॉसिबल आउटपुट निकलता है on the basis of actual days. जैसे मान लो एक कंपनी ने प्लान बनाया कि हम पूरे महीने में यानी वन मंथ में 26 दिन काम करेंगे, है ना, और बनाएंगे मान लो 2600 यूनिट्स, ओके। लेकिन हुआ क्या, इस महीने बाई चांस पड़ गई 15 अगस्त, इस महीने बाई चांस पड़ गया 26 जनवरी, इस महीने बाई चांस पड़ गई होली, बाई चांस पड़ गई दिवाली। तो हुआ क्या, उस महीने के अंदर एक्चुअल में सिर्फ 25 दिन ही काम हुआ। तो इन 25 दिनों में कितना प्रोडक्शन कर पाना पॉसिबल था? तो भाई 2500 यूनिट कर पाना पॉसिबल था। क्यों भाई 2500 ही क्यों?
भाई 2600 26 दिन में, मतलब एक दिन में 100, तो 25 दिन में 2500 कर पाना पॉसिबल था। इसी को बोलते हैं पॉसिबल आउटपुट, इसी को बोलते हैं पॉसिबल आउटपुट। और जब पॉसिबल आउटपुट को मैं मल्टीप्लाई कर देता हूं, और जब मैं पॉसिबल आउटपुट को मल्टीप्लाई कर देता हूं with budgeted overhead per unit, तो ये बन जाता है मेरा पॉसिबल ओवरहेड। बात समझ में आ गई? अच्छा जी, अब बढ़ता हूं मैं आगे। आपको मैंने पांचों ओवरहेड यानी बेसिक इंफॉर्मेशन का मीनिंग समझा दिया। अब हर किसी में ना दो फॉर्मूले हैं, हर किसी में दो फॉर्मूले हैं। सबसे पहले बात करते हैं बजटेड, अब सबसे पहले बात करते हैं आउटपुट एब्जॉर्ब्ड ओवरहेड की। फॉर्मूला वन, फॉर्मूला टू। अच्छा, फॉर्मूला वन क्या बोलता है? एक्चुअल आउटपुट गुना बजटेड ओवरहेड पर यूनिट। ये बेसिकली क्या बोल रहा है? ये ये बोल रहा है कितना ओवरहेड रिकवर किया। अभी तो मैंने करके दिखाया आपको आउटपुट के बेस पर, अभी तो मैंने करके दिखाया आपको आउटपुट के बेस पर, मैंने यही तो किया, आपको पता नहीं पड़ा, बस मैंने वही किया, एक्चुअल आउटपुट गुना budgeted overhead per unit, basically overhead recovery rate, वही काम मैंने किया। तो फॉर्मूला वन मैंने यहाँ पे लगा भी दिया, आपको पता भी नहीं पड़ा। तो ये फॉर्मूला वन आप ऑलरेडी जानते हो, ठीक है। अब बात करते हैं फॉर्मूला टू की। ध्यान देना, फॉर्मूला वन क्या है मेरा? फॉर्मूला वन है मेरा एक्चुअल आउटपुट, और फॉर्मूला टू क्या है मेरा? Standard hours for actual output Guna budgeted overhead per hour. अच्छा, एक बात मैं आपको बताना चाह रहा हूं, फॉर्मूला वन और फॉर्मूला टू में डिफरेंस क्या है, आओ जरा। फॉर्मूला वन और फॉर्मूला टू में डिफरेंस क्या है, इसको पहले मिटा देता हूं। देखो, फॉर्मूला वन क्या बोलता है? फॉर्मूला वन कहता है एक्चुअल आउटपुट गुना budgeted overhead per hour, budgeted sorry budgeted overhead per unit, not hour यार, एक्चुअल आउटपुट ये किसमें होगा? ये यूनिट्स में होगा। तो एक्चुअल आउटपुट गुना budgeted overhead per unit. Formula two क्या बोलता है? फॉर्मूला टू कहता है इस एक्चुअल आउटपुट को बनाने में कितने घंटे लगने चाहिए थे, मल्टीप्लाइड बाई, अब जरा ध्यान दो क्योंकि यहां पर आने वाली इंफॉर्मेशन अब आवर्स में होगी, तो यहां पे क्या करना पड़ेगा मुझे, बजटेड ओवरहेड पर आवर। भाई जब यहां पर यूनिट्स में था तो मैंने क्या करा, मल्टीप्लाइड बाई पर यूनिट, अब यहां पर आवर्स में होगा तो मल्टीप्लाइड बाई पर आवर। तो ये फॉर्मूला है, यानी फॉर्मूला वन पे डिपेंडेंट है फॉर्मूला टू। तो एक्चुअल आउटपुट बनने में कितना समय लगना चाहिए था गुना क्या ओवरहेड रेट है per hour, formula one and formula two. आइए इसके बाद बात करते हैं इनपुट एब्जॉर्ब्ड ओवरहेड। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले एक सवाल जो बच्चों के मन में आता है, सर एग्जाम में कौन सा लगाएंगे, फॉर्मूला वन या फॉर्मूला टू? देखो फॉर्मूला वन लगाओ या फॉर्मूला टू लगाओ, आंसर दोनों में सेम आएगा। आपको देखना यह है क्वेश्चन में मुझे क्या इंफॉर्मेशन गिवन है, जो इंफॉर्मेशन गिवन हो जिससे फटाफट से निकला है वो फॉर्मूला लगा दो। नॉर्मली तौर पर आपका हमेशा 90% केस में लगेगा फॉर्मूला वन। ध्यान देना, मैंने क्या बोला, 90% क्वेश्चंस में, 90% केस में लगेगा formula one, but 10% case में ऐसा भी हो सकता है कि फॉर्मूला टू लगे। तो इसका मतलब ये नहीं है कि फॉर्मूला टू को याद ना करो, उसको भी याद करना है।
आइए अब बात करते हैं इनपुट एब्जॉर्ब्ड ओवरहेड। इनपुट मतलब आवर्स, तो ध्यान दीजिए एक्चुअल आवर्स गुना बजटेड ओवरहेड पर आवर। ये वाला काम इस एग्जांपल में मैंने किया था, आपको पता ही नहीं पड़ा, मैंने यही तो किया था, एक्चुअल आवर्स गुना बजटेड ओवरहेड पर आवर साढ़े चार लाख। तो फॉर्मूला वन तो मैंने लगा के दिखाया आपको। अब जरा ध्यान देना फॉर्मूला टू क्या है। वहां पे क्या किया था मैंने, आउटपुट में कितने घंटे लगने चाहिए थे गुना रेट कर दिया, और यहां पे क्या करूंगा मैं, आवर्स में कितना बनना चाहिए था, यानी एक्चुअल आवर्स में कितना आउटपुट बनना चाहिए था multiplied by budgeted overhead per unit. Again formula one लगेगा या फॉर्मूला टू, 90% केस में लगेगा फॉर्मूला वन, इंफॉर्मेशन नंबर टू के अंदर भी। ये इंफॉर्मेशन इस्तेमाल कैसे होगी बताऊंगा मैं भी आपको, लेकिन लगेगा फॉर्मूला नंबर वन 90% केस में, बट याद रखनी है आपको दोनों फॉर्मूले। उसके बाद बात करते हैं पॉसिबल ओवरहेड। ये तो मैंने बता दिया आपको, पॉसिबल ओवरहेड मतलब possible in actual days. Actual days जो हमारी कंपनी को मिले हैं इस महीने में या इस क्वार्टर में या इस साल में, उसमें कितना प्रोडक्शन होना चाहिए था, यानी पॉसिबल आउटपुट गुना ओवरहेड पर यूनिट। और अगर हम निकाल रहे हैं आवर्स के अंदर, देखो आउटपुट में भी निकाल सकते हैं अपना, भाई देखो दस घंटे एक्चुअल में काम किया, एग्जाम्पल ले लेता हूं मैं यहाँ पर, मैंने क्या बोला, एक महीने में छब्बीस दिन काम करेंगे और छब्बीस सौ बनाएंगे, ये मैंने सोचा था, ठीक है। लेकिन एक महीने में हमने सिर्फ काम किया पच्चीस दिन, because एक दिन पड़ गया नेशनल हॉलीडे। तो पच्चीस दिन में कितना बनेगा, बनाना चाहिए था, कितना पॉसिबल था, उसको बोलते हैं पॉसिबल आउटपुट। लेकिन इसको मैं आवर्स में भी निकाल सकता हूँ कि भाई छब्बीस दिन में, यहां पर मैं कर दूं छब्बीस दिन में, मान लो छब्बीस गुना आठ, छब्बीस दिन में दो सौ आठ घंटे काम होना चाहिए था, है ना, छब्बीस गुना आठ करा मैंने सिंपल। तो भाई पच्चीस दिन में कितना, तो पच्चीस गुना आठ, पच्चीस गुना आठ कितना, दो सौ घंटे। तो जब मैं निकालूंगा आवर्स में तो कहलाएगा पॉसिबल आवर्स, और जब मैं निकालूंगा यूनिट्स में तो कहलाएगा पॉसिबल आउटपुट। तो ध्यान देना, जब निकालूंगा यूनिट्स के अंदर तो मल्टीप्लाई करूंगा with budgeted overhead per unit, निकालूंगा अगर आवर्स में, पॉसिबल आवर्स में, तो मल्टीप्लाई करूंगा with budgeted overhead per hour. Formula one लगेगा टू, डिपेंड करता है आप इंफॉर्मेशन के ऊपर और आपके ऊपर। नॉर्मली 90% केस में लगेगा फॉर्मूला वन। आइए इसके बाद बढ़ते हैं आगे। अगली इंफॉर्मेशन है बजटेड ओवरहेड। नॉर्मली ये इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में आपको डायरेक्टली गिवन होगी, मतलब फॉर्मूला वन या फॉर्मूला टू लगाना ही नहीं पड़ेगा आपको, आपको सीधे गिवन होगा अमाउंट। फिर भी फॉर्मूला वन क्या है, बजटेड आउटपुट गुना budgeted overhead per unit, budgeted hours गुना budgeted overhead per hour. Sir ये कहां से आ गया, रुक जाओ, अभी आप खुद बोलोगे ये कहां से आया है, ये फॉर्मूला कैसे बना है। आपको ये तो पता ही है कि अगर मुझे निकालना हो, मान लो मुझे निकालना है बजटेड ओवरहेड पर यूनिट, कैसे निकालूं? तो आप बोलोगे तो बड़ा सिंपल है sir, total budgeted output, sorry total budgeted overhead divide by total budgeted output. दिमाग शायद मेरा तेज चल रहा है स्पीड में, हम्म, ऐसा हो रहा है क्या? तो भैया ऐसे निकालूंगा मैं। अब जरा ध्यान देना, मुझे निकालना है इस बार इसको, क्या करूं, ओवरहेड पर यूनिट गुना ये कर दूं। अगर इसे कहूं मैं ए और इसे कहूं मैं बी, तो मेरा बजटेड ओवरहेड का फॉर्मूला क्या बन जाएगा, बजटेड ओवरहेड पर यूनिट गुना बजटेड आउटपुट, सिंपल। जैसे मैं निकालता हूं एक्चुअल ओवरहेड पर आवर, तो फॉर्मूला क्या होता है, total actual overhead divide by total actual hours. अब इसे कह दूं ए और इसे कह दूं बी और निकालना है मुझे ये, तो सिंपल क्या हो जाएगा, ए गुना बी। तो वही काम मैंने यहाँ पे किया है। तो ये रहा मेरा एक्चुअल आवर्स गुना actual overhead per unit, actual output गुना actual overhead per unit, budgeted output गुना बजटेड ओवरहेड पर यूनिट और बजटेड आवर्स गुना बजटेड ओवरहेड पर आवर। तो पांचों इन्फॉर्मेशन को निकालने का मैंने आपको दोनों को दोनों फॉर्मूले बता दिए। अब इन्फॉर्मेशन का इस्तेमाल कैसे होगा, अब कैसे बनेगी स्पेशल इन्फॉर्मेशन। अब बात करते हैं वेरिएबल ओवरहेड वेरिएंस की। अब बात करते हैं वेरिएबल ओवरहेड वेरिएंस की। ऊपर हमने क्या पढ़ा था, output absorbed overhead, input absorbed overhead, possible overhead, budgeted overhead and actual overhead. Variable को निकालने के लिए आपको इस्तेमाल करनी है तीन information, output, input and actual. तो वही मैंने यहां पे लिख दिया, output absorbed variable overhead, input absorbed variable overhead, actual variable overhead. ध्यान देना, ऊपर मैंने बाइफरकेट नहीं किया था, वेरिएबल है कि फिक्स। अब मैं यहां पे क्या कर रहा हूं, बाइफरकेट कर रहा हूं। अब जरा ध्यान दो, आउटपुट एब्जॉर्ब को निकालने के आपके पास दो फॉर्मूले हैं, कौन से वाले, जो मैंने आपको ऊपर अभी बताए, तो आराम से निकालोगे आप आउटपुट एब्जॉर्ब वेरिएबल ओवरहेड। फिर इनपुट एब्जॉर्ब को निकालने निकालने के लिए भी दो फॉर्मूले हैं, ये भी आप निकाल लोगे। एक्चुअल निकालने के लिए आपके पास दो फॉर्मूले हैं, तो ये भी आप निकाल लोगे। नॉर्मली आपको गिवन ही होगा। अच्छा, इसके बाद ये करना है, तो ध्यान दीजिए, आपका वेरिएबल ओवरहेड वेरिएंसेस तीन टाइप के होते हैं। पहला होता है वेरिएबल ओवरहेड कॉस्ट वेरिएंस, ये बेसिकली ग्रॉस वेरिएंस होता है। इनका ब्रेक करूं मैं, इसको ब्रेक करूं तो दो आते हैं इसके अंदर, एक होता है वेरिएबल ओवरहेड एफिशिएंसी वेरिएंस और एक वेरिएबल ओवरहेड एक्सपेंस वेरिएंस, बस तीन होता है। अब जरा ध्यान देना, इसको मैंने बोल दिया VO1, इसको बोल दिया मैंने VO2, इसको बोल दिया मैंने VO3। ध्यान देना, इन केस ऑफ मटेरियल मैंने बोला था M1, M2, M3, L4। Labour वाले में क्या बोला, L1, L2, L3, L4, L5। Variable over में क्या बोल दिया, VO1, VO2, VO3। तो ध्यान दीजिए, VO1 minus VO3 करूंगा तो आ जाएगा मेरा variable overhead cost variance. VO1 minus VO2 करूंगा तो आ जाएगा मेरा variable overhead efficiency variance. VO2 minus VO3 करूंगा तो मेरा आ जाएगा वेरिएबल ओवरहेड एक्सपेंस वेरिएंस। तो ये है जी फॉर्मूले। तो बात समझ में आई, बेसिक इंफॉर्मेशन से निकाली जाएगी स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन और स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन निकाला जाएगा रिस्पेक्टिव ओवरहेड। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसके बाद करते हैं क्वेश्चन नंबर चार।
कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, वेरी वेरी गुड। आइए, कहता है from the following information of G limited calculate variable overhead cost variance, variable overhead expenditure variance and variable overhead efficiency variance. देखो एग्जाम में अगर आपके पास आता है आपने क्या करना है, अगर बॉक्स अप्रोच पता है तो बना दो बॉक्स अप्रोच, वरना वी ओ वन अलग से निकाल लो, वी ओ टू अलग से निकाल लो, वी ओ थ्री अलग से निकाल लो। फॉर्मूला मैंने बता दिया आपको, V O one minus three variable overhead cost variance, one minus two efficiency, two minus three expenses variance. तो वही मैंने यहाँ पे लिख दिया हेडिंग, यह है मेरा V O one, V O two and V O three. अब पढ़ता हूं मैं क्वेश्चन को, ये तीन निकालने हैं मेरे को। क्वेश्चन ने मुझे बोला बजटेड प्रोडक्शन कितना था मेरा, छह हजार। अच्छा जी, मेरा बजटेड वेरिएबल ओवरहेड कितना था, एक लाख बीस हजार। ध्यान दीजिए मेरे पास दो इंफॉर्मेशन है, एक है बजटेड प्रोडक्शन मतलब कितना प्रोडक्शन करने की प्लानिंग की थी, दूसरा कितना खर्चा होगा एक लाख बीस हजार। तो इन दोनों इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल करके क्या मैं budgeted variable overhead per unit निकाल सकता हूं? Answer is yes. तो एक लाख बीस हजार डिवाइड बाई छह हजार यूनिट्स, तो एक बीस डिवाइड बाई छह हजार, तो ये आ गया मेरा बीस रुपए पर यूनिट। सिंपल। फिर गिवन है standard time for one unit of output. क्या मतलब है इसका? एक यूनिट आउटपुट बनाने में कितना टाइम लगना चाहिए था। बेसिकली ये मेरा क्या है, budgeted input for one unit of output, दो घंटे। ओके। फिर गिवन है मुझे एक्चुअल प्रोडक्शन, फिर गिवन है मुझे एक्चुअल ओवरहेड इनकर्ड। इसको जरा वो करो अंडरलाइन, एक्चुअल ओवरहेड इनकर्ड। ये मुझे क्या गिवन है? डायरेक्टली मुझे गिवन है एक्चुअल वेरिएबल ओवरहेड, यानी कि मुझे वी ओ थ्री गिवन है एक लाख बाईस हजार। ये इंफॉर्मेशन मुझे नॉर्मली गिवन होती है एक्चुअल एंड बजटेड। फिर मुझे गिवन है एक्चुअल आवर्स वर्कड ग्यारह हजार छह सौ, और ये मुझे गिवन है एक्चुअल आउटपुट। तो जैसे मैंने क्वेश्चन किया था अभी आपको निकाल के दिखाया था कितना आउटपुट बेस्ड एब्जॉर्ब किया, कितना इनपुट बेस्ड एब्जॉर्ब किया। तो देखो ये बीस रुपए पर यूनिट है मेरा। अगर मैं करूं आउटपुट बेस्ड तो क्या करूंगा, उनसठ सौ गुना बीस, तो उनसठ सौ गुना बीस कितना आ गया, अठारह। ये आ गया मेरा अठारह, उनसठ सौ गुना बीस। ये क्या मेरा आउटपुट बेस्ड, समझो मेरी बात को। ये क्या ट्वेंटी रुपीज पर यूनिट और ये क्या मेरा आउटपुट। तो उनसठ सौ गुना बीस, तो मैंने कितना रिकवर किया होगा, उनसठ सौ गुना बीस एक अठारह। अच्छा, अब इसका मैं एक काम करता हूं, मैं यहां पे निकालता हूं budgeted variable overhead per hour, क्योंकि मुझे निकालना है इनपुट के बेस पर। तो ध्यान दीजिए एक बीस मेरा खर्च होगा, ये तो मुझे पता था। अच्छा आवर्स मेरे कितने लगेंगे इसका मुझे क्या पता था, मेरे बजटेड आवर्स कितने थे। तो ध्यान दीजिए बनाएंगे छह हजार, एक में लगेंगे दो, तो मेरे कितने थे बारह हजार घंटे। तो इसका मतलब हुआ अगर मैं निकालूं इनपुट के बेस पर तो रिकवरी रेट आएगा मेरा दस रुपए पर आवर।
दस रुपए पर आवर। कितना है मेरा एक्चुअल आवर्स? ग्यारह छह सौ। तो ग्यारह छह सौ गुना दस कितना आ गया मेरा? एक सोलह। जो एग्जाम्पल मैंने भी आपको लेके बताया था सेम कहानी मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। ये निकाला मैंने इनपुट के बेस पर, और ये निकाला, सॉरी ये निकाला मैंने आउटपुट के बेस पर, और ये निकाला मैंने इनपुट के बेस पर। आउटपुट मेरा ये रहा, इनपुट मेरा एक्चुअल ये रहा। तो मेरा वी ओ वन भी आ गया, वी ओ टू भी आ गया, वी ओ थ्री भी आ गया। तो भाई V O one minus three cost variance, V O one minus two efficiency variance, और V O two minus V O three expense variance. तो लो जी, खत्म हो गया मेरा वेरिएबल ओवरहेड वेरिएंसेस। मैं जानता हूं आपको समझ में आ गया होगा कि वो पांच इंफॉर्मेशन मैंने क्यों बताई थी। देखो, जो भी इंफॉर्मेशन मैं आपको बता रहा हूं ना, ये इंफॉर्मेशन एक्सपीरियंस के बेस पे बता रहा हूं। जैसे मुझे पता है कि बच्चे कहां पे कंफ्यूज होते हैं या कोई भी चीज उन्हें कैसे सिखाऊं, तो मुझे मालूम था कि वेरिएंस निकालने के लिए, ओवरहेड वेरिएंस निकालने के लिए हमें कुछ इंफॉर्मेशन चाहिए, बट वो कुछ इंफॉर्मेशन निकालने के लिए भी हमें कुछ इंफॉर्मेशन चाहिए। तो मैंने क्या किया, पहले मैंने बेसिक इंफॉर्मेशन निकालना सिखाया आपको, उसके बाद मैंने क्या किया, बेसिक इंफॉर्मेशन से स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन निकालना सिखाया, और उस स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन को फॉर्मूले में लिंक कर दिया, निकल गया आपका वेरिएबल ओवरहेड वेरिएंसेस। अब एग्जाम में आपकी मर्जी है, आप चाहो तो ये टेबल बना लो, और चाहो तो V O one, V O two और वी ओ थ्री अलग से निकाल लो, ये आपकी मर्जी है। लेकिन आपको जो फॉर्मूले याद रखने हैं, मैं हमेशा बोलूंगा आप उसे याद रखो यूजिंग दिस इमेज। इस इमेज के बेस पे याद करो, ऐसे याद मत करो। इमेज से याद करने में आसानी रहेगी और इमेज से गलती के चांस भी कम रहेंगे। ये मेरा एक्सपीरियंस बोल रहा है यहां पर। चलिए इसके बाद बढ़ते हैं आगे, और अगला कॉन्सेप्ट है मेरा fix overhead variance with calendar variance. Fix overhead variance with calendar variance. अब जरा ध्यान दीजिए, हमारे कोर्स में चार तरीके के वेरिएंस हैं। एक है डायरेक्ट मटेरियल वेरिएंसेस, हम कर चुके हैं। एक है डायरेक्ट लेबर वेरिएंसेस, हम कर चुके हैं। एक है वेरिएबल ओवरहेड वेरिएंसेस, हम कर चुके हैं। अब बारी है आखिरी की, इसका नाम है fixed overhead variance with calendar variance. यानी ये जो चौथी इंफॉर्मेशन है, ये जो चौथा वेरिएंस है, इसको निकालने के लिए, इसको निकालने के लिए आपको निकालनी पड़ेगी पांचों बेसिक इंफॉर्मेशन। और क्या क्या चाहिए? Output absorbed fixed overhead, input absorbed fixed overhead, possible fixed overhead, budgeted fixed overhead और एक्चुअल फिक्स्ड ओवरहेड। और मजे की बात देखो, ये और ये यानी एफ ओ फोर और F O five normally question में आपको गिवन होगा। हर किसी को निकालने के दो फॉर्मूले हैं, किस फॉर्मूले का इस्तेमाल करना है ये आपने देखना है। अमूमन नॉर्मली अधिकतर केस के अंदर, अधिकतर क्वेश्चंस के अंदर 90% से भी ज्यादा क्वेश्चंस के अंदर आपका फॉर्मूला वन इस्तेमाल होगा, बट फिर भी कह नहीं सकते, एग्जामिनर है, पेपर में कुछ और सेट कर दे तो वैसे निकालेंगे। तो यहां पर बात करूं अगर मैं फिक्स ओवरहेड की, फिक्स ओवरहेड वेरिएंसेस, तो यहां पर जो वेरिएंस होते हैं सबसे पहला वेरिएंस होता है फिक्स्ड ओवरहेड कॉस्ट वेरिएंस। इसको फिर हम दो पार्ट में तोड़ते हैं, fixed overhead volume variance and fixed overhead expenditure variance. फिर वॉल्यूम वाले को हम तीन पार्ट में तोड़ते हैं, एक होता है एफिशिएंसी वेरिएंस, एक होता है कैपेसिटी वेरिएंस और एक होता है कैलेंडर वेरिएंस। अच्छा, निकलता कैसे, तो ध्यान देना, एफ ओ वन में से माइनस कर दूं एफ ओ फाइव, तो यह कहलाता है मेरा fix overhead cost variance. F O one में से माइनस कर दूं एफ ओ फोर, तो यह कहलाता है मेरा fix overhead volume variance. F O four में से माइनस कर दूं एफ ओ फाइव, तो यह कहलाता है मेरा फिक्स ओवरहेड एक्सपेंडिचर वेरिएंस। फिर एफ ओ वन में से माइनस कर दूं एफ ओ टू, तो ये कहलाता है मेरा एफिशिएंसी वेरिएंस। एफ ओ टू में से माइनस कर दूं एफ ओ थ्री, तो ये कहलाता है मेरा कैपेसिटी वेरिएंस। और एफ ओ थ्री में से माइनस कर दूं एफ ओ फोर, तो ये कहलाता है मेरा कैलेंडर वेरिएंस। आपको फॉर्मूले याद करने हैं with the help of this image. फॉर्मूले को मैंने प्रॉपरली लिखकर बताया है, देखो मैंने यहां पे ऐसे लिख के बताया है आपको, बट मैं सजेस्ट करूंगा आपको कि आप याद करें सारे के सारे फॉर्मूलों को इस इमेज के बेस पर। ये वाली इमेज एक पेपर पे अलग से लिख लें, वरना तो आपको मैंने रिवीजन नोट दे ही रखे हैं, आप यहां से भी रिवाइज कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ठीक है, आइए एक खास नोट जो आपको बताना चाहता हूं मैं, एक खास नोट बीच में आया मेरा पॉसिबल फिक्स ओवरहेड, है ना, आउटपुट इनपुट पॉसिबल। तो यहां पे खास बात कर रहा हूं मैं पॉसिबल की। पॉसिबल फिक्स ओवरहेड हम कब निकाल पाएंगे? जब हमें डेज गिवन हो, क्योंकि पॉसिबल फिक्स ओवरहेड डिपेंड करता है पॉसिबल आउटपुट के ऊपर, और पॉसिबल आउटपुट डिपेंड करता है डेज के ऊपर, एक्चुअल डेज के ऊपर। तो अगर क्वेश्चन के अंदर budgeted and actual days given है तब तो निकाल पाना पॉसिबल है पॉसिबल फिक्स ओवरहेड। लेकिन अगर क्वेश्चन के अंदर बजटेड और एक्चुअल फिक्स ओवरहेड गिवन नहीं है तो उस केस के अंदर हम नहीं निकाल पाएंगे पॉसिबल फिक्स ओवरहेड। तो ध्यान दे जरा मेरी बात का, मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि बजटेड एंड एक्चुअल डेज के बारे में इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में गिवन है तब तो हम आराम से निकाल लेंगे पॉसिबल ओवरहेड, लेकिन अगर गिवन नहीं है तो नहीं निकाल पाएंगे। तो प्रॉब्लम यह है कि जब हम जब हमें क्वेश्चन में जब हमें क्वेश्चन में budgeted and actual days given नहीं है तो हम पॉसिबल तो निकाल ही नहीं पाएंगे possible overhead, because possible overhead depend करता है पॉसिबल आउटपुट पे और पॉसिबल आउटपुट डिपेंड करता है एक्चुअल डेज पे। अगर एक्चुअल डेज की इंफॉर्मेशन नहीं है तो हम नहीं निकाल सकते पॉसिबल ओवरहेड। तो उस केस के अंदर उस केस के अंदर हमारे एफओ टू में क्या, हमारे एफओ थ्री में क्या लिखेंगे हम, नॉट एप्लीकेबल। और जो हमारा कैपेसिटी वेरिएंस है ये एफओ टू माइनस थ्री के बजाय FO two minus FO four हो जाएगा। और ये बात मैंने आपको यहां पर लिखकर दी है। तो अगर डेज गिवन नहीं होंगे तो हमारे पास एफओ थ्री नहीं होगा। जब एफओ थ्री नहीं होगा तो हमारा कैपेसिटी वेरिएंस टू माइनस थ्री ना होकर टू माइनस फोर हो जाएगा। तो ये स्पेशल नोट है, इसे खास तौर पर ध्यान रखें।
तो ये था जी कॉन्सेप्ट। अब इसके बाद चलते हैं आगे और करते हैं क्वेश्चन नंबर पांच। Question number five, very very good question, again बोलूंगा कंसेप्चुअल क्वेश्चन। चलिए पढ़ते हैं क्वेश्चन को। A company has a normal capacity of 120 machines. कितनी मशीन इनके पास? 120। वर्किंग 8 आवर्स पर डे, एक दिन में 8 घंटे काम, okay. Of 25 days in a month, महीने में 25 दिन काम, यानी महीने में 25 दिन और एक दिन में 8 घंटे, और हमारे पास है 120 machines, okay. The fixed overhead are budgeted, underline करो बजटेड, 1,44,000 पर मंथ। ध्यान देना, मुझे निकालना है फिक्स्ड ओवरहेड वेरिएंसेस, तो मुझे निकालनी है पांच information, output based, input based, possible, budgeted and actual. और मजे की बात, आपको बजटेड वाली इंफॉर्मेशन तो क्वेश्चन ने खुद दे दी, यानी एफ ओ फोर तो क्वेश्चन ने मुंह से बता दिया 1,44,000। इसके बाद बढ़ते हैं आगे। कहता है the standard time required to manufacture one unit of product is four hours, यानी एक यूनिट को बनने में 4 घंटे लगने चाहिए, एक यूनिट को बनने में 4 घंटे लगने चाहिए। तो मुझे एक बात बताओ, यहां तक जो इंफॉर्मेशन पढ़ी है हमने, क्या इसके बेस पर आप मुझे बजटेड आउटपुट निकाल कर बता सकते हो? बजटेड आउटपुट कि एक महीने में कितना प्रोडक्शन की प्लानिंग हमने की थी, ये मंथली है, एक महीने में हमने कितने प्रोडक्शन की प्लानिंग की थी, सोच के निकालना जरा। 120 मशीन है, 25 दिन काम करेंगे, डेली 8 घंटे काम करेंगे, और क्वेश्चन ने बोला है कि एक यूनिट को बनने में 4 घंटे लगते हैं। सोचो जरा। तो देखो 120 मशीन, महीने में 25 दिन और एक दिन में 8 घंटे, तो अगर मैं 120 गुना 25 गुना 8 कर दूं, इसका मतलब है पूरे महीने में 24,000 घंटे काम होगा, 24,000 घंटे काम होगा। और क्वेश्चन क्या बोला, एक यूनिट को बनने में लगते हैं 4 घंटे, तो अगर मैं डिवाइड बाई 4 घंटे कर दूं तो ये नहीं जाएगा मेरा कि एक महीने में हमने 6,000 बनाने की प्लानिंग की थी, हमारी प्लानिंग थी 6,000 यूनिट्स को बनाने की। बताओ यस और नो, बात समझ में आई? Budgeted output. इसके बाद बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन को पढ़ते हैं। इन अप्रैल 2021, ध्यान दीजिए ऊपर भी मंथली बात करी थी और यहां पर भी मंथली बात कर रहा है। The company worked 24 days, ओ 24 दिन काम किया है, अच्छा, of 840 machine hours per day. अब जरा ध्यान देना, 840 मशीन आवर्स पर डे, क्या मतलब है इसका? Per day 840 machine hours, per day 840, मतलब एक दिन में 840 मशीन आवर्स के बराबर काम हुआ है। इसका मतलब क्या होता है, जरा ध्यान दो। मान लो मेरे पास, एग्जांपल ले रहा हूं मैं समझाने के लिए, और ये एग्जांपल इस क्वेश्चन का पार्ट नहीं है। मान लो मेरे पास दो मशीन है, है ना, और मैं बोल रहा हूं कि एक दिन में काम करती है आठ घंटे, आठ घंटे डेली। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि देखो, या तो तरीका मेरे पास ये बोलने का ये कि दो मशीनें हैं, एक मशीन काम करेगी आठ घंटे, तो आठ घंटे एक मशीन काम करेगी, आठ घंटे दूसरी काम करेगी, एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका मेरे पास ये भी तो है, मैं ये बोल दूं मेरे पास रोज काम होता है मेरी कंपनी में सोलह मशीन आवर्स। कैसे निकाला मैंने, दो गुना आठ। आइए बात समझ में, मेरे पास दो मशीन है, दोनों काम करेंगी आठ आठ घंटे। तो इस इंफॉर्मेशन को बताने के दो तरीके हैं मेरे पास। एक तरीका तो यह है कि दो मशीनें काम करेंगी, आठ आठ घंटे काम करेंगे। एक तरीका यह है मेरे पास सोलह मशीन आवर्स हैं या आज सोलह मशीन आवर्स काम हुआ। यस और नो, दोनों बातें सेम है, आंसर इज यस। तो इस क्वेश्चन ने क्या करा, मुझे 840 मशीन आवर्स दे दिए पर डे, मुझे 840 मशीन आवर्स दे दिए उन्होंने पर डे। अच्छा, and produced 5305 units of output. ये क्या है मेरा, this is my actual output. Okay, इसके बाद actual fixed overhead were rupees one lakh forty two thousand. Underline करो शब्द एक्चुअल। अगेन आपको एफ ओ फाइव मिल गया है, अगेन आपको एफ ओ फाइव मिल गया है। ये इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में डायरेक्टली गिवन है, यानी एफ ओ फोर भी गिवन है और एफ ओ फाइव भी गिवन है। मुझे निकालना है एफ ओ वन, टू और थ्री, एफ ओ वन, टू और थ्री। चलिए सबसे पहले बात करता हूं मैं, सबसे पहले बात करता हूं मैं एफ ओ वन को निकालने की। सबसे पहले बात करता हूं मैं एफ ओ वन को निकालने की। एफ ओ वन क्या है मेरा, आउटपुट एब्जॉर्ब्ड फिक्स्ड ओवरहेड। इसको निकालने के दो फॉर्मूले थे मेरे पास। पहला फॉर्मूला क्या था, एक्चुअल आउटपुट गुना budgeted fixed overhead per unit. क्या ये फॉर्मूला इस क्वेश्चन में लग सकता है? आंसर इज यस, बिकॉज मुझे क्वेश्चन के अंदर एक्चुअल आउटपुट गिवन है और कितना है वो मेरा 5305 यूनिट्स, 5305 यूनिट्स। अब बताओ जरा मेरा budgeted fixed overhead per unit क्या है, तो ये निकालना है मुझे budgeted fixed overhead per unit. निकालने का simple formula, total budgeted overhead, कौन से वाला, फिक्स वाला, divide by total budgeted units. तो ध्यान दीजिए, बजटेड फिक्स ओवरहेड मुझे क्वेश्चन में गिवन है एक चवालीस, और यूनिट्स मैंने अभी यहां पे खुद निकाली थी, तो एक चवालीस बटा छह हजार, एक चवालीस बटा छह हजार, ये आ गया मेरा चौबीस रुपए पर यूनिट, चौबीस रुपए पर यूनिट। तो चौबीस से मल्टीप्लाई कर दो, तो चौबीस गुना तिरपन सौ पांच, ये आ गया मेरा one two seven three two zero. लीजिए ये आ गया मेरा एफ ओ वन।
ये आ गया मेरा एफ ओ वन। अब मुझे निकालना है, अब मुझे निकालना है F O two, F O two. आइए एफ ओ टू निकालता हूं। ये था मेरा एफ ओ वन। अब निकालता हूं एफ ओ टू, यानी इनपुट एब्जॉर्ब्ड फिक्स्ड ओवरहेड, यानी एफ ओ टू। अगर आपको डिफिकल्ट लग रहा है तो इसका मतलब यह है कि आपको प्रैक्टिस ज्यादा करनी पड़ेगी। सोचो अगर फॉर्मूले आपको याद ना हो चैप्टर के अंदर और एग्जाम में बड़ा सा क्वेश्चन आ जाए, कर पाना मुश्किल होगा। कुछ लोग क्या करते हैं, costing पेपर के अंदर थ्योरी को नेग्लेक्ट करते हैं, और थ्योरी की ना अपनी इंपॉर्टेंस है। आज की डेट में जब से ये एमसीक्यू डाले इंस्टीट्यूट ने, थ्योरी मुझे लगता नहीं कि डिस्क्रिप्टिव पूछेगा वो, अब अब वो पूछेगा एमसीक्यू के अंदर, और अगर डिस्क्रिप्टिव पूछेगा भी तो ज़्यादा नंबर के नहीं पूछेगा, ऐसा मेरा मानना है, है ना। तो जो चीज़ आपको श्योर शॉर्ट मार्क्स दे सकती है वो है थ्योरी। कैसे? थ्योरी के अंदर जो हमारा इंस्टीट्यूट है ज़्यादा चीज़ें चेंज नहीं कर सकता, मतलब घूम फिर के उसने वही बात पूछनी है जो वो आज तक पूछता आया है। थ्योरी में ना ऊपर नीचे नहीं कर सकता, थ्योरी में ऊपर नीचे बिल्कुल नहीं कर सकता। हाँ जी, ऊपर नीचे बिल्कुल नहीं कर सकता। लेकिन लोग थ्योरी को छोड़ देते हैं ये मानते हुए कि यार ये तो पूरा पेपर जो है प्रैक्टिकल है। प्रैक्टिकल है, इसमें यह भी पॉसिबल है कि सौ में से आप नब्बे प्लस ले आओ, थ्योरी इग्नोर करके भी पॉसिबल है। लेकिन सवाल यह है कि थ्योरी पर आपकी पकड़ सिर्फ इसलिए होनी चाहिए कि मान लो एग्जाम में कोई क्वेश्चन ऐसा आ गया जो टॉपिक आपने छोड़ा हुआ है, जैसे मान लो standard costing की बात कर लेता हूँ। अगर मान लो एग्जाम में एक टॉपिक आ गया standard costing और आपने छोड़ा हुआ है क्योंकि आपको लगा मुश्किल, तो ऐसे में अगर आपने थ्योरी पढ़ी हुई होगी ना, आप पूरे सौ नंबर का पेपर कर पाओगे। लेकिन अगर आपने थ्योरी छोड़ दी होगी, सौ नंबर का पेपर नहीं कर पाओगे। तो कोर्स हमेशा पूरा करना चाहिए, सिलेबस हमेशा पूरा करना चाहिए। अगर आपने कुछ भी छोड़ दिया ना, मतलब पढ़ के नहीं गए, तो ये मान के चलो उस वाले चैप्टर में से इंस्टीट्यूट कितना भी इजी क्यों ना पूछ ले, आपके लिए जीरो ही है, आपके लिए जीरो ही है। एक चैप्टर है एक्टिविटी बेस्ड costing, ये चैप्टर पहले सीए फाइनल में हुआ करता था। तो जब ये चैप्टर सीए फाइनल में था तो जो फाइनल के बच्चे थे वो लगता था तो बहुत मुश्किल चैप्टर है सर, इसमें तो पंद्रह बीस क्वेश्चन है जो बड़े बड़े क्वेश्चन करने पड़ते हैं। उनको मैं अक्सर बोलता था यार ये चैप्टर बड़ा आसान है और सिंपल सी बात है, जो खर्चा है उसको लॉजिकल बेस पे बांट दो, बात खत्म, इतनी सी बात है भाई चैप्टर के अंदर, और कुछ है ही नहीं नया। बच्चे मानते नहीं थे। फिर हुआ क्या, इंस्टीट्यूट ने कोर्स चेंज किया और एक्टिविटी बेस्ड costing जो सीए फाइनल में हुआ करता था उसे सीए इंटर में लेकर आ गए। जब सीए इंटर में लेकर आ गए ना और फाइनल के बच्चों को पता पड़ा कि वहां से निकल के इंटर में आ गया है, तो अब जो फाइनल का स्टूडेंट है दुख हो रहा था, उसे लगा यार इतना आसान चैप्टर था वो चला गया। तो कहने का मेरा मतलब यह है कि चैप्टर ना अपने आप में कभी भी आसान या मुश्किल नहीं होता, उसको आसान या मुश्किल बनाती है हमारी सोच।
जैसे चैप्टर standard costing, मैं सी इंटर की बात करता हूँ, पूरे सी इंटर कॉस्टिंग पेपर की बात करता हूँ, तो बच्चों से मैं अगर पूछूं कि कौन से मुश्किल हैं, तो हर बच्चा बोल देता है standard costing, marginal costing, process costing, integrated and non integrated. Sir ये चार चैप्टर बहुत मुश्किल है। मगर मैं अपने दिल से बोलूं बिल्कुल मुश्किल नहीं है। इसलिए नहीं बोल रहा क्योंकि भाई मेरे को तो पता ही है, मैं तो सीए बन चुका हूं, मैंने फाइनल तो किया ही है, मतलब मुझे नहीं, एक्चुअल में ईजी है, एक्चुअल में ईजी है। आपका दिल रखने के लिए नहीं बोल रहा मैं, आपको नहीं करना मत करो, छोड़ जाओ, मुझे क्या, आपकी मर्जी, लेकिन आपको बता रहा हूं मुश्किल नहीं है। ये एक माइंडसेट है हमारा मुश्किल मानने का, और अगर आपने मुश्किल मान लिया है तो किसी का बाप उसे ईजी नहीं कर सकता। आप, आप मुश्किल ही रहेगा वो आपके लिए। तो कहने का मतलब यह है कि वो सुना होगा आपने, मन के हारे हार है और मन के जीते जीत, इसको चेंज कर दो अब। मन ने माना आसान है तो आसान है, और मन ने माना मुश्किल है तो मुश्किल है। आसान मुश्किल अपने आप में कुछ भी नहीं होता। एक क्वेश्चन एक बच्चे के लिए कैटेगरी सी में है और एक बच्चे के लिए कैटेगरी ए में है। अब आप बताओ, एक तो कह रहा बड़ा आसान है, एक कह रहा बड़ा मुश्किल है, कैसे हो गया ये मुश्किल आसान? सारी कहानी यहां की है। अगर आपने ये मान के पढ़ाई करी ये चैप्टर बहुत मुश्किल है, समझ में नहीं आएगा, फॉर्मूले बहुत हैं, छोड़ो हटाओ, समझ में फिर नहीं आएगा। लेकिन अगर आप ये मान के चलो ठीक है मैं धीरे धीरे पढ़ूंगा, मैं एक एक कॉन्सेप्ट आराम आराम से करूंगा, जल्दबाजी नहीं करूंगा, दिल से पढ़ूंगा, अगर थोड़ा थक गया रुक जाऊंगा दो सेकंड के लिए, चार सेकंड के लिए, बट चलता रहूंगा, लगातार नहीं दौड़ पाऊंगा, धीरे धीरे दौड़ूंगा, धीरे धीरे नहीं दौड़ पाऊंगा और धीरे धीरे दौड़ूंगा, बट दौड़ना नहीं छोड़ूंगा, मैं दौड़ते रहूंगा। दौड़ नहीं पा रहा चलना चालू कर दूंगा, मतलब मैं रुकूंगा नहीं। चल नहीं पा रहा मतलब मैं रेंगना चालू कर दूंगा। कहने का मतलब मेरा यह है कि धीरे धीरे लगे रहो, बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम जिंदगी में सॉल्व हो जाती है और बड़े से बड़ा चैप्टर जो आपको लगता है मुश्किल है आसान बन जाता है। वही कहानी हमारे इस नन्हे मुन्ने चैप्टर की है। चलिए अब निकालता हूं मैं input absorb fix overhead. Again इसे निकालने के दो फॉर्मूले हैं। पहला फॉर्मूला क्या है, एक्चुअल आवर्स गुना budgeted fix overhead per hour. आओ जरा एक्चुअल आवर्स निकाल सकते हैं क्या हम? तो ध्यान दीजिए, हमें डेज गिवन है एक्चुअल, हमें 840 मशीन आवर्स गिवन है पर डे, तो 24 गुना 840, 24 गुना 840, ये तो क्या हो गया मेरा एक्चुअल आवर्स। और गुना मुझे कैसे करना है, budgeted fix overhead per hour. आइए निकालता हूं budgeted fix overhead per hour. तो जरा ध्यान दो, budgeted fix overhead per hour, तो फॉर्मूला क्या, टोटल बजटेड फिक्स ओवरहेड कितना मेरा 144 क्वेश्चन में गिवन है। अच्छा टोटल बजटेड आवर्स, तो ध्यान दीजिए हमने कितने बनाने के बारे में सोचा था, हमने 6000 बनाएंगे ऐसा सोचा था। एक को बनने में 4 घंटे, कितना हो गया टोटल बजटेड आवर्स, 6000 गुना 4, 6000 यूनिट्स गुना 4 घंटे पर यूनिट। तो करो भाई 144 डिवाइड बाई 24, तो ये आ गया मेरा 6 रुपये घंटा।
छः से मल्टीप्लाई कर दो इसको, तो भाई छः गुना चौबीस गुना आठ चालीस, ये आ गया मेरा one two zero nine six zero. लो जी ये आ गया मेरा एफ ओ टू, ये लो जी one two zero nine six zero, one two zero nine six zero. अब करते हैं बात एफ ओ थ्री की। एफ ओ थ्री की बात करते ही ये क्वेश्चन अपने आप सॉल्व हो जाएगा, because हमारे पास एफ ओ वन भी आ गया, टू भी आ गया, फोर भी आ गया, फाइव भी आ गया। बात करते हैं थ्री की। आइए मुझे निकालना है एफ ओ थ्री, इसका नाम है पॉसिबल फिक्स ओवरहेड। निकालने के अगेन दो फॉर्मूले, पहला फार्मूला पॉसिबल आउटपुट गुना budgeted fix overhead per unit. अच्छा जी, ये पॉसिबल आउटपुट तो निकालूंगा, ये निकाला हुआ मैंने चौबीस रुपए per unit. This is my budgeted fix overhead per unit. कितना? चौबीस रुपए, चौबीस रुपए पर यूनिट। मुझे निकालना है पॉसिबल आउटपुट, और पॉसिबल आउटपुट से मतलब है possible output in actual days. Company ने जितने दिन एक्चुअल में काम किया उसमें कितना प्रोडक्शन कर पाना पॉसिबल था। तो कंपनी ने एक्चुअल में कितने दिन काम किया है? कंपनी ने एक्चुअल में चौबीस दिन काम किया। तो ध्यान देना, कंपनी के पास एक सौ बीस मशीन्स हैं, हैं? एक दिन में आठ घंटे काम करती है, और अगर चौबीस दिन इन्होंने एक्चुअल में काम किया है तो चौबीस दिन में कितना प्रोडक्शन होना चाहिए था? तो एक सौ बीस गुना आठ गुना चौबीस, यानी कि तेईस हजार चालीस घंटे एक्चुअल में काम होना चाहिए था। नि, निकालना है मुझे, निकालना है मुझे यूनिट्स के अंदर, तो एक को बनने में लगते हैं चार घंटे, तो डिवाइड बाई चार, तो इसका मतलब है पाँच हजार सात सौ साठ यूनिट्स का प्रोडक्शन कर पाना पॉसिबल था। तो यहाँ पे लिखा मैंने फाइव सेवन सिक्स जीरो, तो लो जी ये आ गया मेरा one three eight two four zero. आगे बात समझ में, एक सौ बीस मशीन एक दिन में आठ घंटे और दिन है चौबीस, तो चौबीस दिन में इतने घंटे काम कर पाना पॉसिबल था, divide by four hours per unit, तो चौबीस दिन में पांच हजार सात सौ साठ यूनिट्स बना पाना पॉसिबल था। तो लो जी ये आ गया मेरा एफ ओ थ्री। उसके बाद फॉर्मूला आप आराम से लगा लेंगे, कोई दिक्कत ही नहीं है, सिंपल माइनस करना है। F O one minus five cost variance, one minus four volume variance, four minus five expense variance, है ना, one minus two efficiency, two minus three capacity and three minus four calendar. चलिए इसके बाद बढ़ते हैं आगे, इसके बाद चलते हैं अगला कॉन्सेप्ट। अगला कॉन्सेप्ट वेरी वेरी इजी। अगला कॉन्सेप्ट है प्रोडक्शन वॉल्यूम वेरिएंस निकालना बताओ, एंड बताओ बताओ निकालना ओवरहेड वेरिएंस। अब ये कौन सा ओवरहेड वेरिएंस है? ये कंबाइंड ओवरहेड वेरिएंस है। ये क्या है मेरा? ये है मेरा कंबाइंड ओवरहेड वेरिएंस। सबसे पहला मेरा क्या था, production volume variance. Volume variance कैसे आएगा, तो ध्यान दीजिए, volume variance, production volume variance, एक होती है मेरी एक्चुअल कैपेसिटी और एक होती है मेरी बजटेड कैपेसिटी। मान लो पूरे दिन में मैं 200 यूनिट्स बना सकता था, बट बनाई मैंने 100, इसका मतलब क्या है, 100 मैंने कम बनाई, माइनस में आएगा, 100 मैंने कम बनाई, तो ये 100 कम बनाने के चक्कर में मैं कितना budgeted fixed overhead per unit recover नहीं कर पाया, उसको बोलते हैं प्रोडक्शन वॉल्यूम वेरिएंस। आगे बात समझ में? अपनी कैपेसिटी पूरी इस्तेमाल नहीं कर पाने के चक्कर में कितना फिक्स्ड ओवरहेड रिकवर नहीं कर पाया या कितना ओवरहेड का नुकसान हो गया मेरा because of less production, less capacity utilization, उसे कहते हैं प्रोडक्शन वॉल्यूम वेरिएंस। फॉर्मूला होता है actual capacity minus budgeted capacity multiplied by budgeted fixed overhead per unit. Underline करो word fixed overhead per unit. यहां पर किसकी बात हो रही है, फिक्स की, यहां पर वेरिएबल नहीं है। वॉल्यूम वाले में ओनली फिक्स्ड और सेकंड वाले में दोनों। सिंपल फॉर्मूला क्या है सेकंड वाले का, प्रोडक्शन वॉल्यूम वेरिएंस समझ गए, कितनी कैपेसिटी मैंने प्रोडक्शन कम किया, तो जो मैंने प्रोडक्शन कम किया उसके अंदर रिकवरी नहीं कर पाया मैं ओवरहेड की, तो कितने अमाउंट की रिकवरी नहीं कर पाया मैं, उसको बोलते हैं प्रोडक्शन वॉल्यूम वेरिएंस। फिर बात करता हूं variance number two, overhead expense variance. Simple सी बात है, कितना ओवरहेड मैंने सोचा था माइनस कितना हुआ, और यहां पर दोनों है, फिक्स भी है वेरिएबल भी है, कंबाइंड है ना बेसिकली। तो कितना मेरा बजटेड था, तो ध्यान दीजिए budgeted fix overhead per unit, यहां पे लिख लीजिए budgeted fixed overhead per unit multiplied by budgeted production capacity plus budgeted variable overhead per unit multiplied by actual production capacity, और माइनस कर देंगे एक्चुअल ओवरहेड। यहां पे मतलब है actual fix overhead plus actual variable overhead. इसको मैं और इलेबोरेट कर देता हूं। सेकंड वाले की बात कर रहा हूं, मैंने निकालना है ओवरहेड एक्सपेंडिचर वेरिएंस। मैंने आपको बताया it is difference of two figure. पहली फिगर है बजटेड ओवरहेड, दूसरी है एक्चुअल ओवरहेड। एक्चुअल में सारे आएंगे, फिक्स भी आएगा एंड वेरिएबल भी आएगा। अब जरा ध्यान देना, यहां पर भी दोनों आएंगे, फिक्स भी आएगा वेरिएबल भी आएगा। तो निकालें कैसे इसको? अगर क्वेश्चन में डायरेक्टली गिवन है तब तो बात ही खत्म हो गई। क्वेश्चन में गिवन है बजटेड फिक्स ओवरहेड और budgeted variable overhead, simply add कर दो। बट क्वेश्चन में डायरेक्टली गिवन नहीं तो क्या करेंगे हम हम निकालेंगे। कैसे निकालेंगे? Budgeted fixed overhead per unit को मल्टीप्लाई करेंगे विद बजटेड कैपेसिटी और budgeted variable overhead per unit को मल्टीप्लाई करेंगे विद एक्चुअल कैपेसिटी। बस आपको ध्यान सिंपल इतनी सी बात रखनी है, आपको ध्यान बस इतनी सी बात रखनी है, इसे मल्टीप्लाई करेंगे विद बजटेड कैपेसिटी और इसे मल्टीप्लाई करेंगे विद एक्चुअल कैपेसिटी। ऐसा क्यों? Because it is dependent on budget and it is depend on actual actual production, it is dependent on actual production. तो ये खास बात है। तो ये है जी कॉन्सेप्ट। <coughs> देखो फिक्स वाला किस पे डिपेंड करता है? प्लानिंग के ऊपर। अगले एक महीने में कितना खर्चा करूंगा, अगले एक महीने में कितना बनाऊंगा, यानी बजटेड फिक्स्ड। वेरिएबल वाले में टेंशन नहीं है, because variable वाला है एक्चुअल पे डिपेंडेंट। प्रोडक्शन करूंगा तो खर्च होगा, नहीं करूंगा तो नहीं होगा। तो इसीलिए जब निकालते हैं वेरिएबल वाला खर्चा तो मल्टीप्लाई करते हैं वेरिएबल वाले से, यानी एक्चुअल वाले से, और जब निकालते हैं फिक्स वाला तो मल्टीप्लाई करते हैं फिक्स वाले से, मतलब बजटेड वाले से। ये मेरा फिक्स होता है, इतना बनाऊंगा तो फिक्स हो गया। चलिए इसके बाद करते हैं question number six, again good conceptual question. इसमें क्या निकालना है? इसमें मुझे निकालना है वही जो मैंने अभी सिखाया आपको, production volume variance and overhead expenditure variance. आइए, the overhead expense budget for a factory producing to a capacity of 200 units per month. ये क्या है मेरी? This is my budgeted capacity, यानी हमने ऐसा माना है कि एक महीने में बनाएंगे 200 यूनिट्स। हमें गिवन है फिक्स ओवरहेड का पर कितना, यह है मेरा fix overhead per unit budgeted, और यह है मेरा budgeted per variable overhead per unit 1500। इसमें चार खर्चे हैं, power, fuel, repair maintenance, printing, other. तो 3015 मेरा क्या है? Budgeted fix overhead per unit, budgeted variable overhead per unit. Okay, अब आइए क्वेश्चन में नीचे क्या बोलता है, कहता है द कंपनी एक्चुअली प्रोड्यूस्ड। तो ये मेरा क्या है? This is my actual capacity. अच्छा, एक्चुअल कैपेसिटी। आइए बात करते हैं सबसे पहले वेरिएंस की, जिसका नाम है प्रोडक्शन वॉल्यूम वेरिएंस। 100 यूज करा मैंने, 200 मेरी बजटेड कैपेसिटी थी। फॉर्मूला क्या है? 100 माइनस 200 गुना फिक्स्ड ओवरहेड। तो ये मेरा कितना है? 3000। This is my this is my budgeted overhead, budgeted fixed overhead per unit, और यह है मेरा budgeted variable overhead per unit. तो फॉर्मूला क्या बोलता है? Actual capacity minus budgeted capacity गुना budgeted fixed overhead per unit. तो वही करा मैंने, 100 माइनस 200 गुना 3000। ये 3000 कहां से आए? ये 3000 यहां से आए। इसके बाद बढ़ते हैं आगे।
फिर कहता है details of overhead incurred actually have been provided by the accounts department are as follows. ये क्या है मेरे, दिस इज माई एक्चुअल खर्चा ओवरहेड का कितना है, जोड़ लूं क्या एक बार, चार दो एक पिचहत्तर और तीन पिचहत्तर, तो ये आ गया मेरा ग्यारह पचास। This is my actual overhead. Okay, अब मुझे क्या निकालना है, ओवरहेड एक्सपेंस वेरिएंस। आओ जरा निकालता हूं, यहां पे निकालता हूं। मुझे क्या निकालना है, मुझे निकालना है ओवरहेड एक्सपेंस वेरिएंस। फॉर्मूला क्या था, बजटेड माइनस एक्चुअल। एक्चुअल मेरा साढ़े ग्यारह है, तो यार लिख दो पहले माइनस में एक्चुअल साढ़े ग्यारह लाख। कौन कहाँ से आया साढ़े ग्यारह, इन चारों को ऐड किया अभी। अब बात करते हैं बजटेड की, अब बात करते हैं बजटेड की। तो तीन हज़ार मेरा क्या है फिक्स्ड, तो तीन हज़ार गुना बजटेड कैपेसिटी प्लस पंद्रह सौ गुना एक्चुअल कैपेसिटी। तो निकालो भाई, तीन हजार गुना दो सौ, पंद्रह सौ गुना सौ, माइनस कर दो साढ़े ग्यारह लाख में से, तो ये आ गया मेरा चार लाख रुपए और आ रहा नेगेटिव, इट मीन्स एडवर्स। तो लो जी, क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका यहां पर हो गया है धराशायी। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका यहां पर हो गया है धराशायी, यानी कॉन्सेप्ट इज ओवर। अब आओ भैया सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, जहां से मुझे लगता है एग्जाम के अंदर आने के चांसेस बहुत बहुत ज्यादा है। देखो धीरे धीरे क्या हो रहा है कि धीरे धीरे सीए एग्जाम्स का जो लेवल है बढ़ता जा रहा है। आज के दस साल या बारह साल पहले की बात करूं मैं, तो सीए इंटर में costing पेपर का जो स्टैंडर्ड था इतना हाई नहीं था जितना आज की डेट में है। और एमसीक्यू ऐड करने के बाद इंस्टीट्यूट को एक फायदा हो गया है कि अब वो आराम से हर टॉपिक के ऊपर क्वेश्चन पूछ सकता है। और तो वही बात हमारा इंस्टीट्यूट करने वाला है। अब Standard Costing वाले चैप्टर के अंदर क्वेश्चन दो तरीके के होते हैं। एक तो होता है डेटा गिवन है, वेरिएंस निकालो, वो तो हम कर चुके। अब आ गया वेरिएंस गिवन है, बैक डेटा निकालो। पहला क्या था, फॉर्मूले से, पहला क्या था इंफॉर्मेशन से लगाओ फॉर्मूला, वेरिएंस निकालो। अब क्या है, वेरिएंस गिवन है, वेरिएंस में फॉर्मूला फिट करो, इंफॉर्मेशन निकालो, इसको बोलते हैं रिवर्स टाइप ऑफ क्वेश्चंस। तो इस टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में डिस्क्रिप्टिव आना लाजमी है। और आठ नंबर से लेकर सोलह नंबर, आपको मैं एक बात बता दूं, इन क्वेश्चंस को करने के लिए थोड़ी सी मैथमेटिक्स आपको आनी चाहिए। और थोड़ी सी से मेरा मतलब है क्लास टेंथ वाली मैथमेटिक्स, इससे हाई फाई नहीं, क्लास टेंथ वाली मैथमेटिक्स। यहां पर होगा क्या, क्वेश्चन आपको अधूरी इंफॉर्मेशन देगा, क्वेश्चन आपको अधूरी इंफॉर्मेशन देगा, कुछ वेरिएंस दे देगा। अब उस वेरिएंस का इस्तेमाल करके जो बची कुछ इंफॉर्मेशन क्वेश्चन ने नहीं दी है वो खुद से निकालनी पड़ती है। ये होता है रिवर्स कैलकुलेशन वाले क्वेश्चंस के अंदर। तो एक क्वेश्चन करेंगे जिससे आप बात को समझ जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन।
चलिए जी अब आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर सेवन करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन रिवर्स वाला क्वेश्चन है, जहां पर हमें कुछ डेटा और कुछ वेरिएंस गिवन होंगे और उनकी मदद से हमें कुछ डेटा और कुछ वेरिएंस निकालने होंगे। कहने का मेरा मतलब है इंफॉर्मेशन और वेरिएंस, देखो ना तो ये फुल गिवन होंगे और ना ये फुल गिवन होंगे, मतलब कुछ गिवन होंगे ये और कुछ गिवन होंगे ये, और हमने करना क्या है, जो गिवन वेरिएंस है उससे निकालिए बाकी इंफॉर्मेशन, और जो बाकी इंफॉर्मेशन मैंने निकाल ली है उसके वजह से निकाल कुछ वेरिएंस। तो ये हमारा कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे हमने करना क्या है, ध्यान दो, इस तरीके के क्वेश्चंस के अंदर आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूँ इसमें आखिर करना क्या होता है। देखो एग्जाम में जब भी क्वेश्चन आए इस तरीके का, सबसे पहले ये इंश्योर करो कि आपको सारे के सारे फॉर्मूले याद होने चाहिए। आपने करना क्या है, सारे के सारे फॉर्मूले और सारे के सारी इंफॉर्मेशन को एक प्रॉपर फॉर्मेट में लिख लें। और वो प्रॉपर फॉर्मेट क्या है, तो जो मेरे स्टूडेंट्स हैं उनको पता है वो बॉक्स हमारा प्रॉपर फॉर्मेट है। और उसके बाद दिमाग का इस्तेमाल करें कि भाई कहां पर कोई वेरिएंस अगर गिवन है, जैसे मान लो कि मैं बात करता हूं, जैसे बात करता हूं डायरेक्ट मटीरियल कॉस्ट वेरिएंस, मान लो हमें ये गिवन है, सपोज करो ये हमें गिवन है सौ रुपए फेवरेबल, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका होता है M one minus M four. M one क्या होता है, एस पी गुना एस क्यू ए ओ, और एम फोर क्या होता है, ए पी गुना ए क्यू। तो इसका मतलब मेरे पास ये गिवन है। अब जरा ध्यान दो, आपको दिमाग लगाना है, अगर ये इंफॉर्मेशन गिवन है, ये गिवन है, ये गिवन है, तो ये निकाल सकते हो। कुल मिला के मैं कहने चाह रहा हूं, देखो मेरे पास चार इंफॉर्मेशन की रिक्वायरमेंट है इस वेरिएंस को निकालने के लिए। अगर कोई भी तीन इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में है तो चौथी इंफॉर्मेशन मैं निकाल सकता हूं with the help of this equation. ऐसा भी हो सकता है कि हमें ये निकालना हो, ये गिवन हो, ये गिवन हो, ये गिवन हो, निकल आएगा। ऐसा भी हो सकता है कि हमें ये निकालना हो, ये गिवन हो, ये गिवन हो, ये गिवन हो। ऐसा भी हो सकता है कि हमें ये निकालना हो, ये गिवन हो, ये गिवन हो, ये गिवन हो। कुल मिलाकर जो भी इक्वेशन हमारी बनेगी उस इक्वेशन के अंदर हमारी एक इंफॉर्मेशन मिसिंग होनी चाहिए बस। इसके बेस पर हम पूरे के पूरे क्वेश्चन के आंसर्स को खोलेंगे और निकालेंगे रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन जो क्वेश्चन ने हमसे पूछी है। चलिए क्वेश्चन नंबर क्या था, question number seven. Cap Limited operates a system of standard costing in respect of one of its product which is manufactured within a single cost center. Following are the details. हमें क्या गिवन है, बजटेड डेटा। देखो 60 लगाएंगे ए की, 40 लगाएंगे बी की, मतलब लगाए हमने 100, नॉर्मल लॉस है 20, मतलब आउटपुट होगा 80। तो बेसिकली ये मेरा क्या है, ये मेरा बजटेड आउटपुट है और ये मेरा क्या है, ये मेरा बजटेड इनपुट है। मुझे गिवन है 20 और 30, ये मेरा क्या है, स्टैंडर्ड प्राइस, ओके। फिर मुझे गिवन है एक्चुअल आउटपुट जो कि है मेरा 80। फिर मुझे गिवन है मटीरियल ए एंड पी, ये मुझे गिवन है एक्चुअल क्वांटिटी और ये मुझे गिवन है एक्चुअल प्राइस, बट ये मुझे पूरा गिवन नहीं है, यहाँ पर 70 गिवन है और यहाँ पर 30 गिवन है, बाकी जगह लगे पड़े क्वेश्चन मार्क, ओके। इसके बाद बढ़ते हैं आगे, इसके बाद हमें क्या गिवन है, तो ध्यान दीजिए, इसके बाद मुझे गिवन है material price variance of A. यहां पर इस ए का मतलब है, ये बात कर रहा है मटीरियल ए की, कि मुझे गिवन है मटीरियल ए का प्राइस वेरिएंस कितना, एक सौ पांच रुपए एडवर्स, और मुझे गिवन है दो सौ पचहत्तर रुपए एडवर्स, पूरे का पूरा कॉस्ट वेरिएंस, और मुझे बाकी सारी इंफॉर्मेशन निकालनी है। तो सबसे पहले मैं एक काम करता हूं, सबसे पहले बनाता हूं मैं एक टेबल, और वो टेबल क्या है मेरी, वो मेरा बॉक्स है। चलो क्वेश्चन नंबर सात मैं बनाता हूं टेबल। तो क्या है टेबल के अंदर, एसपी, एसपी, एसपी और एपी, ये है मेरी table, multiplied by AQ, AQ, R S Q and S Q A O, है ना, ये हमें निकालना होता है। इसके बेस पे निकालते हैं वेरिएंस। मटेरियल मेरे दो तरीके के हैं, एक है मेरा ए और एक है मेरा बी। तो जो इन्फॉर्मेशन क्वेश्चन में गिवन है आइए पहले वो लिख लेते हैं। तो मुझे क्वेश्चन के अंदर एसपी गिवन है, बीस रुपए इसका है और तीस रुपए इसका है, बीस रुपए इसका है और तीस रुपए इसका है, बीस रुपए इसका है और तीस रुपए इसका, ये मुझे क्वेश्चन में गिवन है। इसके बाद मुझे गिवन है इस एक्चुअल क्वांटिटी, तो मुझे यहाँ पे गिवन है सत्तर और मुझे गिवन है एक्चुअल प्राइस तीस, तो ये मुझे गिवन है तीस, ये मुझे गिवन है। अच्छा, उसके बाद बात करते हैं क्या मैं एस क्यू ए ओ निकाल सकता हूँ? Answer is yes. तो जरा ध्यान देना, हम्म जरा ध्यान दो, मैं निकाल रहा हूं एस क्यू ए ओ। इसको निकालने का फॉर्मूला क्या है? एक्चुअल आउटपुट गुना budgeted input for one unit of output. तो मुझे निकालना है ये with respect to A and with respect to B. सबसे पहले बात करता हूं, बताओ जरा मेरा एक्चुअल आउटपुट कितना है। तो मुझे क्वेश्चन में गिवन है मेरा एक्चुअल आउटपुट है अस्सी units, this is my finished product का आउटपुट। फिर मुझे निकालना है रेशो। आओ जरा क्वेश्चन को पढ़ते हैं। ये देखो क्वेश्चन में क्या गिवन है, अगर मुझे अस्सी बनाने हैं तो ए के चाहिए साठ और बी के चाहिए चालीस, मतलब साठ बटा अस्सी और चालीस बटा अस्सी, ये बनेगा मेरा रेशो। यानी तो ए के लगाने पड़ेंगे साठ और बी के लगाने पड़ेंगे चालीस, तो मेरा अस्सी से अस्सी कट गया, तो मेरा एस क्यू ए ओ आ गया साठ और चालीस। तो आइए जो इन्फॉर्मेशन मैंने निकाल लिया वो मैं यहाँ फिट कर देता हूँ। तो ये साठ मैंने निकाल लिया, ये चालीस मैंने निकाल लिया, तो ये आ गया मेरा बारह सौ और ये भी आ गया मेरा बारह सौ, तो ये आ गया मेरा चौबीस सौ। इसको बोलता हूँ मैं एम वन, इसको बोलता हूँ मैं एम टू, इसको बोलता हूँ मैं एम थ्री और इसको बोलता हूँ मैं एम फोर। आइए चेक करता हूँ क्वेश्चन में और क्या इंफॉर्मेशन है जो मैं निकाल सकता हूँ अभी। तो बाकी कोई इंफॉर्मेशन तो लग नहीं रही मुझे ऐसी जो मैं निकाल सकता हूँ। अच्छा, क्वेश्चन के अंदर मुझे गिवन है प्राइस वेरिएंस, क्वेश्चन के अंदर मुझे गिवन है प्राइस वेरिएंस। ध्यान देना मुझे ए क्यू भी तो गिवन है, ये ए क्यू सत्तर एक्चुअल क्वांटिटी। अच्छा, अब जरा आ जाइए क्वेश्चन के अंदर मुझे गिवन है डायरेक्ट मटेरियल प्राइस वेरिएंस, किसका? मटेरियल ए का। क्या गिवन है? एक सौ पांच एडवर्स, मतलब एक सौ पांच नेगेटिव। इसका फॉर्मूला क्या होता है? इसका फॉर्मूला होता है वेरिएंस का, प्राइस वेरिएंस का M three minus M four.
आइए मैं बात करता हूं जरा मटेरियल ए की। तो ध्यान दीजिए ये मेरा एम थ्री है चौदह सौ है ना, और ये मेरा एम फोर है। अब एम फोर है, मुझे पी नहीं पता, यानी मुझे क्या नहीं पता, मुझे नहीं पता प्राइस ऑफ ए। तो प्राइस ऑफ ए को मैं मान लेता हूं पी ए, है ना, तो ये हो जाएगा मेरा सेवेंटी पी ए। आओ जरा यहाँ पर क्या हो जाएगा, एम फोर है मेरा चौदह, एम थ्री है मेरा चौदह सौ और एम फोर है मेरा क्या था, एम फोर सत्तर पी ए, सत्तर और ये रहा पी ए। तो क्या इसको सॉल्व करके मैं पी ए की वैल्यू निकाल सकता हूँ, पी ए तो क्या हो जाएगा चौदह सौ, ये चल जाएगा उस साइड में हो जाएगा प्लस में एक सौ पाँच डिवाइड बाई सेवेंटी। तो भाई चौदह सौ प्लस एक सौ पाँच डिवाइड बाई सेवेंटी, तो ये आ गया मेरा ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव। तो लो जी, आपसे बातें करते करते मैंने क्या निकाल लिया, actual price of material P, sorry actual price of material A. और ध्यान देना मेरे क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट थी ये, ये देखो क्या निकालने के लिए बोला था, actual price of material A, तो ये निकाल लिया मैंने कितना, इक्कीस पॉइंट पाँच। तो एक काम करता हूं, जहां पर लिखा हुआ पी ए इसको मिटा क्या कर दूं, इक्कीस पॉइंट पाँच कर दूं। अब इक्कीस पॉइंट पाँच, तो भाई इक्कीस पॉइंट पाँच गुना सत्तर, ये आ गया मेरा पंद्रह सौ पाँच। तो मुझे गिवन है एक वेरिएंस, उससे मैंने निकाल लिया एक इन्फॉर्मेशन। उसके बाद मुझे गिवन है मटीरियल कॉस्ट वेरिएंस। आओ जरा बात करते हैं, यहाँ पे लिखा है डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस, और ये कंबाइंड है because यहाँ पे लिखा नहीं किसकी है, ये दोनों की है। ये दो सौ पचहत्तर रुपये एडवर्स है। इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका होता है M one minus M four. तो आओ जरा, क्या मेरे पास एम वन है, एम वन तो मेरे पास है चौबीस सौ रुपये। एम फोर के लिए मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए क्वांटिटी ऑफ बी। तो यहाँ पे लिखता हूं मैं, इसको मैं मानता हूं क्वांटिटी ऑफ बी। तो ये क्या हो जाएगा पंद्रह सौ पांच प्लस तीस क्यू, तो इसका मतलब हुआ चौबीस सौ माइनस पंद्रह सौ पांच प्लस तीस quantity of B equal to minus two seventy five. तो चौबीस सौ माइनस पंद्रह सौ पाँच माइनस तीस quantity of B minus दो सौ पिचहत्तर। अब चौबीस सौ पाँच सॉरी चौबीस सौ माइनस पंद्रह सौ पाँच, ये आ गया मेरा आठ सौ पचानवे। उसको मैं लेके आ गया लेफ्ट हैंड साइड में, इसको ले गया राइट हैंड साइड में, तीस क्वांटिटी ऑफ बी। तो क्वांटिटी ऑफ बी बराबर क्या हो गया, आठ सौ पचानवे प्लस दो सौ पचहत्तर, ग्यारह सौ सत्तर बटा तीस। तो ये आ गया मेरा, ये आ गया मेरा थर्टी नाइन। तो लो थर्टी नाइन यूनिट, ये आ गई मेरी quantity of actual quantity of B. अब ध्यान दो जरा, मुझे क्वेश्चन में ये निकालने के लिए बोला था, तो ये मेरा कितना आ गया थर्टी नाइन यूनिट्स। आइए इसके बाद बढ़ते हैं आगे। तो मैं क्या कर रहा हूं, अब यहां पे लिखा था क्यूबी, यहां पे लिखता हूं 39। अब ध्यान देना ये भी मेरा ए क्यू है और यहां पर भी आएगा ए क्यू, तो मल्टीप्लाइड बाई 39, तो 30 गुना उनतालीस प्लस 1505, एम फोर आ गया मेरा 2675। फिर इसकी बात करते हैं एम थ्री की, तो 30 गुना 39 प्लस 1400, ये आ गया मेरा 2570। मुझे एम टू निकालने के लिए क्या चाहिए, आर एस क्यू, और आर एस क्यू का मतलब होता है कि टोटल एक्चुअल क्वांटिटी कंज्यूम्ड को बांट दो in standard material mix ratio, standard material mix ratio. तो कितना है मेरा एक्चुअल क्वांटिटी, तो ध्यान दीजिए ए की क्वांटिटी है मेरी 70 और बी की है 39, तो यहां पे लिखा मैंने 70 प्लस 39 कितना हो गया, 70 प्लस 39 ये हो गया 109 यूनिट्स। और इसको मुझे बांटना है स्टैंडर्ड रेशियो के अंदर। रेशियो मेरा कितना है, तो रेशियो सिक्सटी टू फोर्टी, ये मुझे कहां से मिला अभी दिखाता हूं आपको, सिक्सटी टू फोर्टी ये रहा, ये मुझे क्वेश्चन में गिवन है रेशियो सिक्सटी टू फोर्टी। तो बांटो भाई 190 को 60 24 में, तो डिवाइड बाई 100 गुना 60, तो ये आ गया पैंसठ पॉइंट चार। तो यहाँ पे लिख दिया मैंने पैंसठ पॉइंट चार और ये आ गया तिरालीस पॉइंट छः। निकालता हूँ मैं एम टू, तो बीस गुना पैंसठ पॉइंट चार और तीस गुना तिरालीस पॉइंट छः, ये आ गया मेरा छब्बीस सौ सोलह। आपके पास एम वन भी आ गया, एम टू भी आ गया, एम थ्री भी आ गया, एम फोर भी आ गया। तो बाकी जो रिक्वायरमेंट है क्वेश्चन की, ये चारों आसानी से निकाल लोगे आप, है ना, चारों की चारों रिक्वायरमेंट। तो क्वेश्चन नंबर आपका था ये सेवन, तो क्वेश्चन नंबर सेवन अब हो गया, अब तो आराम से निकाल लोगे। प्राइस वेरिएंस क्या होता है, M three minus M four, usage क्या होता है, M one minus M three, mix क्या होता है, M two minus M three, और सब यूसेज मतलब यील्ड, यील्ड क्या होता है, M one minus M two. तो चारों के चारों वेरिएंस अब आपसे आराम से निकाल लोगे, बिकॉज आपके पास एम वन भी है, एम टू भी है, एम थ्री भी है, एम फोर भी है। तो देखा आपने, कहने का मतलब यह है कि आपको इन्फॉर्मेशन को फिट करना है और वेरिएंस में यह देखना है कि कहां पर एक इन्फॉर्मेशन मैं निकाल सकता हूं। उतना क्वेश्चन सॉल्व करते जाना है, धीरे धीरे आगे बढ़ते जाना है, क्वेश्चन आपका पूरा सॉल्व हो जाएगा। चलिए इसके बाद करते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ। Again very very good question. और कौन सा क्वेश्चन है ये? वही क्वेश्चन है, रिवर्स कैलकुलेशन वाला क्वेश्चन है। आइए हमें क्वेश्चन में क्या गिवन है, following data is extracted from the books of X Y Z limited for the month of January 2020। हमें गिवन है एस्टिमेशन, बेसिकली यहां पर हमें गिवन है बजटेड।
ए की लगनी चाहिए थी 800, बी की लगाएंगे 600, और ये क्या है मेरा, this is my SP standard price, और ये क्या है टोटल अमाउंट साठ छह सौ गुना तीस अट्ठारह हजार। ओके, फिर गिवन है normal loss ten percent of input. Okay, फिर यह है मेरा actual output, this is my actual output of finished goods. ये गिवन है एक्चुअल क्वांटिटी और ये गिवन है एक्चुअल प्राइस। पूरी इंफॉर्मेशन यहां पर भी गिवन नहीं है। अब जरा ध्यान देना, ये क्या है मेरा, ये मेरा एपी गुना AQ है। ध्यान दो भाई, नब्बे गुना ये करके ये आएगा, फिर ये गुना ये करके ये आएगा, तो ये मेरा, ये जो मुझे गिवन है ना, ये मेरा एपी गुना AQ है। तो अगर प्यार से बोलूं तो ये मुझे गिवन है M4। उसके बाद मुझे क्वेश्चन में गिवन है दो वेरिएंस, एक कॉस्ट वेरिएंस और एक प्राइस वेरिएंस, और मुझे निकालनी है कुछ इंफॉर्मेशन एंड कुछ वेरिएंस। तो आइए जो इंफॉर्मेशन इस क्वेश्चन में दे रखी है उसको मैं टेबल में फिट करता हूं। क्वेश्चन नंबर आठ, SP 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 and AP। ये क्वेश्चन डिफिकल्ट बिल्कुल नहीं होते हैं, बस प्रोवाइडेड आपने प्रैक्टिस की हो, आपको फॉर्मूले सारे याद हो और बेसिक सी मैथमेटिक्स जो आपने करी है टेंथ क्लास में उतनी आपको आती हो, बस इतना सा काम है। ये वाले क्वेश्चन आपके आसानी से हो जाएंगे। दो प्रकार के मटेरियल हैं। अच्छा, मुझे क्वेश्चन में जो गिवन है वो लिख लेता हूं। मुझे एसपी गिवन है बी का, तो मैं ये लिख लेता हूं। अच्छा, मुझे एपी भी गिवन है बी का, तो मैं ये भी लिख लेता हूं। ठीक है, आइए इसके बाद मुझे ए क्यू गिवन है, मुझे ए क्यू गिवन है ए का 900 900 यूनिट, 900 केजी, तो ये 900 केजी गिवन है मेरे को, 900 केजी गिवन है मेरे को। अच्छा जी, और मुझे क्या गिवन है? हाँ, मुझे M4 given है, यानी मुझे five nine eight two five ये गिवन है। सारी इंफॉर्मेशन हो गई जो जो मुझे गिवन है। हाँ जी हो गई। आइए सबसे पहले मैं निकालता हूं, सबसे पहले मुझे क्वेश्चन में और क्या गिवन है, मुझे क्वेश्चन में गिवन है कॉस्ट वेरिएंस, कॉस्ट वेरिएंस यानी M1 one minus M four, मुझे गिवन है M1 one minus M four. अच्छा कितना है मेरा M1 one minus M four? Three six two five, three six two five, okay. अच्छा, क्या मुझे क्वेश्चन के अंदर एक्चुअल आउटपुट दे रखा है? अच्छा, मैं एस क्यू ए ओ निकाल सकता हूँ, एस क्यू ए ओ, तो मैं निकालने जा रहा हूं एस क्यू ए ओ। मुझे क्या चाहिए? एक तो चाहिए एक्चुअल आउटपुट, एक मेरे को चाहिए budgeted input for one unit of output, ये मेरे को चाहिए with respect to material A and material B. तो मेरे पास आउटपुट तो है 1480 केजी, 1480 केजी, मुझे निकालना है इनपुट आउटपुट का रेशो। तो ध्यान दीजिए, क्वेश्चन ने मुझे बोला 800 केजी लगाएं और 600 केजी लगाएं, यानी हम लगाएं 1400, तो नॉर्मल लॉस होता है 10%, यानी 1400 का 10% हो गया मेरा 140, तो ये कितना आ गया मेरा चौदह सौ माइनस टेन परसेंट, तो ये आ गया मेरा बारह सौ साठ। तो इसका मतलब है बारह सौ साठ कमाने के लिए आठ सौ लगाना पड़ेगा ए और छः सौ लगाना पड़ेगा बी, यानी आठ सौ बटा बारह सौ साठ और छः सौ बटा बारह सौ साठ। निकालो जरा कितना आ रहा है, चौदह सौ अस्सी गुना आठ सौ डिवाइड बाई बारह साठ, ये आ गया nine three nine point six eight. तो राउंड ऑफ कर लेता हूँ नाइन फोर्टी के जी। फिर उसके बाद चौदह अस्सी गुना छः सौ डिवाइड बाई बारह साठ, तो ये आ गया seven zero four point seven six, यानी ये आ गया मेरा सात सौ पाँच के जी। तो नौ सौ चालीस और सात सौ पाँच, तो मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन आ गई है हम्म नौ सौ चालीस और सात सौ पाँच, मेरे पास ये इन्फॉर्मेशन आ गई है। ओके, अच्छा मुझे क्वेश्चन में क्या गिवन है, मुझे क्वेश्चन में गिवन है M one minus M four, मुझे गिवन है डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस। तो ध्यान दो मुझे क्या गिवन है, डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस कितना गिवन है थ्री सिक्स टू फाइव, और ये फेवरेबल है मतलब पॉजिटिव। अच्छा ये क्या होता है, M one minus M four होता है। अच्छा अब जरा ऊपर आओ, देखो मेरे पास ये नहीं है तो इसको मैं मान लेता हूँ S P of A, S P of A मान लिया मैंने। तो नौ चालीस गुना एस पी ऑफ ए, नौ चालीस गुना S P of A plus तीस गुना सात सौ पाँच, तीस गुना सात सौ पाँच, यह है मेरा एम वन। अच्छा एम फोर मेरा कितना है, एम फोर तो मुझे गिवन है फाइव नाइन एट टू फाइव और यह है मेरा पॉजिटिव थ्री सिक्स टू फाइव। तो क्या इसको सॉल्व करके आप एस पी ए निकाल सकते हैं? तो भाई तीस गुना सात सौ पाँच और है five nine eight two five three six two five, ये डिवाइड बाई कर दिया नौ चालीस, तो ये आ रहा है मेरा पैंतालीस रुपये। This is my forty five standard price of A, forty five rupees. तो आइए जरा जो इन्फॉर्मेशन मेरे को मिल गई है यहाँ फिट कर दूं, फोर्टी फाइव, तो निकालूं जरा फोर्टी फाइव गुना नाइन फोर्टी प्लस तीस गुना सात सौ पाँच, ये आ गया मेरा तिरसठ चार सौ पचास। फोर्टी फाइव गुना नाइन फोर्टी प्लस तीस गुना सात सौ पाँच, तिरसठ चार सौ पचास, ये आ गया मेरा forty five S P of A. इसके बाद मुझे क्वेश्चन में गिवन है मटेरियल प्राइस वेरिएंस, और प्राइस होता है मेरा M three minus M four, price होता है मेरा M three minus M four. यहां पर मुझे ए क्यू नहीं पता तो यहां पर मैं कर रहा हूं ए क्यू ऑफ बी। तो आओ जरा Direct material price variance है मेरा एक सौ पिचहत्तर एफ, एफ बोले तो फेवरेबल, और ये क्या होता है M three minus M four. तो एम थ्री मेरा कितना है, एम थ्री है मेरा पैंतालीस गुना नौ सौ प्लस तीस गुना ए क्यू, पैंतालीस गुना नौ सौ प्लस तीस गुना A Q of B minus M four है मेरा five nine eight two five मुझे क्वेश्चन में गिवन है, और ये है मेरा वन सेवेंटी फाइव, फेवरेबल मतलब पॉजिटिव। तो क्या इसको सॉल्व करके मैं ए क्यू ऑफ बी निकाल सकता हूँ? तो भाई five nine eight two five वहाँ जाके प्लस हो जाएगा, प्लस वन सेवेंटी फाइव माइनस में होगा पैंतालीस गुना नौ सौ, तो साठ से उन्नीस पाँच सौ डिवाइड बाई तीस, तो ये आ गया मेरा छः सौ पचास के जी। तो मेरा ए क्यू ऑफ बी आ गया छः सौ पचास। तो आइए इस इंफॉर्मेशन को मैं ऊपर लिख के आता हूँ, छः सौ पचास। तो इसको मैंने मिटाया, यहाँ पे लिख दिया मैंने छः सौ पचास के जी। तो भाई पैंतालीस गुना नौ सौ प्लस तीस गुना छः सौ पचास, ये आ गया मेरा साठ हज़ार, मेरा एम थ्री आ गया साठ हज़ार। इसके बाद बात करते हैं, अच्छा ये भी तो आ गया मेरा साढ़े छः सौ, कितना हो गया ये बत्तीस पॉइंट पाँच गुना साढ़े छः सौ, ये आ गया मेरा इक्कीस एक सौ पच्चीस। अब जरा ध्यान दो, मुझे एम फोर गिवन है और मुझे निकालना है ए पी ऑफ ए। तो भाई ए पी ऑफ ए यानी जो भी यहाँ पर आएगा प्लस इक्कीस एक सौ पच्चीस equal to five nine eight two five, तो मेरा आ जाएगा ए पी ऑफ ए। भाई मुझे गिवन है एम फोर कितना फाइव नाइन एट टू फाइव, मुझे गिवन है फाइव नाइन एट टू फाइव। आओ जरा एम फोर याद करके आए क्या था, नौ सौ ए पी प्लस इक्कीस एक सौ पच्चीस, नौ सौ ए पी प्लस इक्कीस एक सौ पच्चीस, तो two one one two five को माइनस कर दीजिए फाइव नाइन एट टू फाइव में और डिवाइड कर दीजिए नौ सौ से, तो ये आ गया मेरा फोर्टी थ्री। तो लीजिए मेरा आ गया actual price of A forty three. आइए इसको भी ऊपर लिख के आता हूं मैं, ये आ गया मेरा फोर्टी थ्री। तो मेरे पास एम फोर तो ऑलरेडी है, मुझे निकालना है एस पी, एस पी तो मेरा आ गया फोर्टी फाइव। अब मुझे निकालना है आर एस क्यू, कैसे निकालूं, टोटल एक्चुअल क्वांटिटी कंज्यूम्ड, तो लीजिए आर एस क्यू निकालना है मेरे को, तो मेरी टोटल एक्चुअल क्वांटिटी कंज्यूम कितना है, तो 900 प्लस साढ़े छः सौ यानी कि पंद्रह सौ पचास के जी। अच्छा, और मेरा स्टैंडर्ड मटेरियल मिक्स रेशियो कितना है, तो वो है मेरा आठ सौ इस टू छः सौ, यानी eight hundred is to six hundred. तो बांट दो भाई, विद रेस्पेक्ट टू ए कितना और विद रेस्पेक्ट टू बी कितना, तो पंद्रह सौ पचास डिवाइड बाई चौदह सौ गुना आठ सौ, तो ये आ गया मेरा eight eight five point seven one. तो इसे मैं कर लेता हूँ एट एट सिक्स और दूसरा आ गया मेरा सिक्स सिक्स फोर। तो एट एट सिक्स और सिक्स सिक्स फोर, तो यहाँ पे लिख देता हूँ मैं eight eight six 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 four. आइए निकालता हूँ मैं एम टू। तो पैंतालीस गुना एट एट सिक्स प्लस तीस गुना सिक्स सिक्स फोर, तो ये आ गया मेरा फाइव नाइन सेवन नाइन जीरो। लो जी, अब तो आपके सामने पूरी टेबल ही बन गई। एम वन निकल गया, एम टू निकल गया, एम थ्री निकल गया, एम फोर निकल गया। तो जो भी क्वेश्चन ने बोला है वो निकल ही गया होगा। तो क्वेश्चन की क्या रिक्वायरमेंट थी, पहले थी निकालो एस पी ऑफ ए निकाल लिया, फिर ए क्यू ऑफ बी निकाल लिया, फिर ए पी ऑफ ए निकाल लिया, फिर आर एस क्यू निकालना था निकाल लिया, और रहा मिक्स वेरिएंस तो आप निकाल लोगे M two minus M three. तो इसी के साथ आपका जो चैप्टर है standard costing वाला यहाँ पर हो गया जी पूरी तरीके से कंप्लीट। और मैं उम्मीद करता हूं कि आपने हर कॉन्सेप्ट को डीपली समझा होगा, आपने हर मेरी बात पे गौर किया होगा, और जो कॉन्सेप्ट क्लैरिटी मैंने आपको देने की पूरी कोशिश की है आपने उसको लिया होगा। देखो मैं दे रहा हूं अपनी तरफ से सौ परसेंट, और आपसे भी उम्मीद करता हूं कि आप भी पूरे का पूरा सौ परसेंट ले लो। तो thank you and best of luck, और मिलते हैं आपसे अपने अगले चैप्टर के अंदर। ओके।